What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to StudY LoveR family. तो कैसे हो मेरे दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। दोस्तों ये एक ऐसी वीडियो है जो हर एक बच्चे का जब वो अपने किसी भी टारगेट के लिए, अपने गोल के लिए तैयारी कर रहा होता है, उसके दिल का सपना होता है कि यार एक बार कभी ना कभी मेरे माँ बाप को मेरे ऊपर गर्व हो। और ऐसा ही एक यहाँ पर ये वीडियो सामने निकल कर आया। ये एक पायलट है जो कि यहाँ पर ट्रेवल कर रहे थे बेसिकली अपनी फ्लाइट को लेकर, और उसी फ्लाइट में इनके सारे घर वाले जो हैं वो यहाँ पर ट्रेवल कर रहे थे। तो यहाँ पर इन्होंने एक स्पेशल अनाउंसमेंट किया अपने घर वालों के लिए कि दोस्तों आज इस फ्लाइट के अंदर में मेरे पेरेंट्स जो हैं वो ट्रेवल कर रहे हैं। तो ये जो बातें इनके द्वारा यहाँ पर बोली गई, तो इसको लेकर कहीं ना कहीं जो है, जो इनके पेरेंट्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं, खासकर जो मदर है वो इमोशनल हो गई। मम्मी तो पता ही है आप लोगों को कैसी होती है अक्सर, तो वो चीज़ आप लोगों को देखने को मिलेगी। आप लोग ये चीज़ एक बार फील करके देखो यार, अंदर से फील करो ये चीज़ थोड़ी देर के लिए कि कल को चलकर आप लोगों का सिलेक्शन होता है और सिलेक्शन होने के बाद में जैसे ही आप लोगों को पता चलता है कि हाँ हमारा सिलेक्शन हो गया, और तुरंत आप लोग अपने घर कॉल करते हो अपने मम्मी पापा के पास में। याद आ रहा है ट्वेल्थ फेल मूवी का वो लास्ट वाला सीन, जब उसका सिलेक्शन होता है <laughs> और उसकी मम्मी के पास में फोन करता है और फिर मम्मी जो है रोने लगती है और फिर पापा को फोन करता है, पापा कहता है अभी बता के आता हूँ कि उसने एक आईपीएस के बेटे से, बेसिकली आईपीएस के बाप से पंगा लिया उसने। तो वो वाली चीज एक बार फील करके देखो तो आप लोग रियलिटी में इस चीज की ग्रेविटी समझ पाओगे कि ये एक ऐसी चीज है जिसके बारे में आप लोग अंडरस्टैंड कर पाओगे कहीं ना कहीं, और आप लोग के अंदर से मेहनत करने का आप लोगों को मन करेगा उस टाइम पर। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि हमेशा जिंदगी में जब भी मन करे कि यार पढ़ाई नहीं करने का मन कर रहा है, ऐसा कुछ होने लगे और अपने गोल से भटकने लगो, तुरंत अपनी मम्मी पापा की जो पिक्चर है वो देखो, अपने घर वालों को देखो, या फिर उस इंसान को देखो जिस इंसान ने आप लोगों के लिए कुछ ऐसा किया है जो किसी ने नहीं किया है, मतलब आप लोगों को उस मुकाम पर पहुंचाने के लिए उसने जी जान लगा दी है। तो उस इंसान को याद रखो और जी जान लगा दो। और अब नहीं करोगे तो यार कब करोगे, ये तो बता दो एक मिनट के लिए। तुम्हारी जिंदगी अगर अपनी भी जिंदगी संवारने के लिए मेहनत नहीं कर सकते हो तो और किसकी जिंदगी संवारने के लिए मेहनत करोगे, ये तो बता दो। तो एटलीस्ट अपनी जिंदगी के लिए तो इंसान को मेहनत कर लेनी चाहिए। दूसरों के बारे में जब सोचा जाएगा बाद में सोचा जाएगा, सबसे पहले अपनी पेटी तो बांध लेनी चाहिए एटलीस्ट। मनु शर्मा, तो वही बात है कि पहले अपनी पेटी बांध लो, और अपनी पेटी बंध गई तो फिर सब चीजें सही रहेंगी। बड़ी ही शानदार और प्यारी बात बोली गई है। बात की गई है कि you can either experience the pain of discipline, या तो आज आप लोग डिसिप्लिन का पेन सह लो, और या फिर रिग्रेट, चॉइस आप लोगों के पास में है। जिंदगी में अगर रिग्रेट करोगे ना तो बस फिर हाथ में कुछ नहीं लगेगा, वो कास रहेगा और उस कास का कोई सोल्यूशन नहीं होता है। वो जिंदगी में हमेशा आप लोगों को एक तरीके से अंदर से घुट घुट कर मरने के लिए एक तरीके से ऐसा कर देगा कि मतलब यही रहेगा कि यार मतलब नहीं, एक तरीके सोच के देखो एक मिनट के लिए, आज से दस साल बाद आप लोग बच्चों के पास में बैठे हुए, छोटे छोटे बच्चे, मान लो किसी स्कूल में आप लोग जाते हो, ठीक है, वहां पर जाकर बोलते हो यार मैंने भी ये करना था, मैं ये कर लिया होता। और सोच के देखो आप लोग बन गए हो और अब आप लोग बच्चों के पास में जा रहे हो और अब आप लोग बच्चों को समझा रहे हो, तो बच्चों के अंदर से एक ऐसी एक तरीके से एनर्जी निकल कर आएगी कि हाँ यार एक सक्सेसफुल इंसान हमारे सामने खड़ा हुआ है। और ये तो एक छोटी सी बात बोली भी जाती है कि कम से कम जिंदगी में इतनी मेहनत तो कर ही लेनी चाहिए इंसान को कि अपने ही बच्चों को मोटिवेट करने के लिए किसी दूसरे का उदाहरण न देना पड़े। जैसे नहीं आज की डेट में देखते हैं कि हाँ फलाने ने ये कर लिया, ढिमकाने नहीं कर लिया, तुमने क्या कर लिया। सोच के देखो 24 घंटे जब उनके सामने आप लोग रहोगे और उनको पता चलेगा हमारे पापा, हमारे हमारी मम्मी, हमारे जो है ताऊ, हमारी ताई या फिर हमारे मामा मामी जो भी है, मतलब एक शानदार पोजीशन पर है, तो आप लोगों की जिंदगी जीने का इंपैक्ट देखना कितने लोगों पर पड़ता हुआ नजर आएगा। मैं आशा करता हूं ये बात आप लोग समझ पा रहे होंगे। शानदार डिस्कशन रहने वाला है दोस्तों, आप लोगों का मजा आने वाला है, मतलब इतना मजा आने वाला है कि आप लोगों का दिल खुश हो जाने वाला है। आगे बढ़ने से पहले एक ऐसे इंसान का नाम जो दिल खुलकर जिंदगी जी रहा है यार, इसका नाम बताइए, देखता हूं आप में से कौन कौन पहचान पाता है। नहीं पहचान पाओगे तो टेंशन मत लेना, वीडियो के एंड में मैं आप लोगों को जरूर पहचानवा दूंगा, ठीक है। मेक्सिको के अंदर में एक पर्टिकुलर लोकेशन भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। अरे बता दिया मैंने, बताऊंगा क्या, मैप बेस्ड क्वेश्चन है, यहाँ पर एक पर्टिकुलर लोकेशन भी इसको देख लेंगे हम लोग। इंटरेस्टिंग है, यहाँ पर ज्वालामुखी फटा तो उसकी वजह से यहाँ पर ये न्यूज में था, तो एक इंपॉर्टेंट लोकेशन भी हम लोग देखेंगे। पर लेकिन आज का जो सबसे बेहतरीन क्वेश्चन है जिसके ऊपर में मैं डिस्कशन भी करूंगा वो है, आप लोग बोल सकते हैं एक ऐसी वीडियो, एक ऐसा सिस्टम जिसको लेकर दुनिया में बवाल मचा हुआ है। बवाल मचा हुआ है मतलब ये पिक्चर कैसी लग रही है आप लोगों को देखने में, मतलब मजा आ रहा है देखने में। <laughs> प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब जो हैं वो राहुल गांधी जी को अवार्ड दे रहे हैं और ये जो अवार्ड है, ये अवार्ड के ऊपर लिखा हुआ है जोकर। तो आप लोग सोच के देखो ये क्या बवाल कर सकती है, ये है क्या, इसके बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा। और यहाँ पर अभी ये न्यूज में आ गया है डीप फेक। तो डीप फेक और सेलो फेक क्या होता है? डीप फेक तो आप लोगों को मैंने पढ़ा है, पर लेकिन ये सेलो फेक क्या है जिसमें प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने साफ साफ बोला है कि डीप फेक तो फिर भी सही था, पर लेकिन सेलो फेक जो है वो दुनिया को बर्बाद कर देगा। आखिर क्या है सेलो फेक, मैं आप लोगों को एग्जाम्पल के साथ में बताऊंगा और आप लोग चीजों को जब समझोगे तो आप लोगों के होश उड़ेंगे इस चीज को देखकर कि क्या रियलिटी में ये कंडीशन देखने को मिलती है। और आज तो एक बेहतरीन डे भी है, sport day, international day of sport for development peace, इसके बारे में भी मैं आप लोगों से बात करूंगा। आर्टिकल बहुत ही शानदार शानदार आप लोगों को देखने को मिलेंगे। माइक्रोप्लास्टिक क्या होती है, माइक्रोप्लास्टिक कैसे इंसान की बॉडी में एंट्री करती है, उसका ऑल्टरनेटिव खोज लिया गया है। तो क्या हम लोग माइक्रो माइक्रोप्लास्टिक से बच सकते हैं? अगर बच सकते हैं तो कैसे, कितनी खतरनाक चीज है ये माइक्रोप्लास्टिक, वो मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूं। और इसी में से आप लोगों के सामने आज का क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर 327, क्योंकि अब तक 326 क्वेश्चन के मॉडल आंसर आप लोगों को मिल चुके हैं। आज का क्वेश्चन नंबर है 327, तो इसके बारे में भी मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा। अग्नि मिसाइल के बारे में शानदार आर्टिकल है, मजा आ जाएगा। एपीजे अब्दुल कलाम सर को भी याद करेंगे, integrated guided missile development programme के बारे में जब बात करूंगा, कौन कौन सी मिसाइल है देश के अंदर में और आज की डेट में हम लोग कहां पर बैठे हुए हैं, ये भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं।
इंटरेस्टिंग आर्टिकल है जो आप लोगों से मैं डिस्कस करने वाला हूं नेक्स्ट। ये सुप्रीम कोर्ट के बारे में बात करूंगा, उसने क्यों नेशनल मेडिकल कमीशन को गाइड किया कि बदतमीजी नहीं करने का, ठीक है, <laughs> सही से रहने का क्या है पूरा मुद्दा, तो अच्छे से मैं आप लोगों को समझाने वाला हूं। इसी के साथ में बात करेंगे S A R A H, क्या है ये ए आई हेल्थ असिस्टेंट टूल। आने वाले टाइम में ए आई धमाल मचाने वाला है, तो ये क्या है इसके बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा। अगर आप लोग रेगुलर डिस्कशन सुन रहे हो तो आप लोगों ने सुना होगा, मैंने डिस्कस किया था कि मदरसा के ऊपर में बैन लगाया जा रहा था इलाहाबाद हाई कोर्ट के द्वारा, तो इलाहाबाद हाई कोर्ट के उस डिसीजन को रोक दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। क्या है पूरा मुद्दा, बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन के साथ में डिस्कस करूंगा, इंपॉर्टेंट आर्टिकल बनने वाला है। भारतीय नागरिक होने के नाते इतनी आप लोग की रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि देश में जो भी पॉलिटिकल पार्टी अपना मैनिफेस्टो जारी करे कि वो क्या करने वाले हैं आने वाले पांच साल में, उसको जरूर पढ़िए, क्योंकि अगर पढ़ोगे तो आप लोग को ये पता चलेगा किस पॉलिटिकल पार्टी को वोट देनी है। इंडिया ने एब्सटेन कर लिया, ये एब्सटेन का मतलब क्या होता है, किससे, यूएनएचआरसी से। आखिर पूरा मुद्दा क्या है समझेंगे। इससे रिलेटेड और भी दो आर्टिकल है, आर्टिकल क्या एडिटोरियल है, इनके बारे में भी मैं आप लोगों से बात करूंगा, तसल्ली में डिस्कस करेंगे बहुत सारे पॉइंट्स। इसी के साथ में और भी छोटी-छोटी न्यूज और इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चंस होंगे। एक इंपॉर्टेंट आप लोगों से डिस्कस करूंगा रामसर साइट के बारे में भी वीडियो के एंड में। इसी के साथ में एक सीसेट का क्वेश्चन होगा और भी बेसिक क्वेश्चन होंगे, जैसे कि एक क्वेश्चन अगर मैं आप लोगों से पूछूं यहाँ पर तो आप लोगों को बताना है, अभी रिसेंटली एक कंट्री है जिसने मिलिट्री सर्विस में वुमेन को फर्स्ट टाइम इंक्लूड किया 25 साल के बाद में, तो ये कौन सी कंट्री है, वेनेजुएला, कोलंबिया, ब्राजील या फिर इक्वाडोर। तो कई सारे क्वेश्चन भी होंगे, क्वेश्चन के साथ में आर्टिकल को डिस्कस करते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं सबसे पहले एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल के साथ में, और ये इंटरेस्टिंग आर्टिकल है यहाँ पर हर एक न्यूज़पेपर के द्वारा कवर किया गया, the Hindu, Indian Express. Deep fake तो आप लोगों ने सबने सुना है कि यार हाँ डीप फेक है। डीप फेक कब सुना आप लोगों ने? मैंने ही सुनाया था, ज्यादा दिन नहीं हुए, जब रश्मिका मंदाना की ये जो वीडियो थी, ये ओरिजिनल वीडियो थी इस लड़की की, और इसको रश्मिका मंदाना में कन्वर्ट करके जब इसको वायरल किया गया तो ये डीप फेक मैंने आप लोगों को समझाया था। पर लेकिन आज डीप फेक नहीं है, आज है सस्ता टिकाऊ फेक। मतलब आप लोगों ने एडिडास और एबिबास के बारे में सुना है ना, तो एडिडास को एबिबास बना दोगे तो हर एक कोई कोई पहचान लेगा, मतलब सबको पता होगा कि भाई साहब इसके साथ में कुछ ना कुछ छेड़खानी बदतमीजी की गई है। ये है आप लोगों के सामने सेलो फेक। सेलो फेक मतलब एक सस्ता फेक, वो नहीं कहते सस्ता नशा कर रहे हैं <laughs> तो ये वो सस्ता नशा है, मतलब जैसे कि कोई भी पहचान लेगा कि ये चीजें पॉसिबल है ही नहीं है, ये पॉसिबल ही नहीं है कि इस तरीके से कुछ अवार्ड देखने को मिले और राहुल गांधी साहब का अवार्ड दिया जाए और उस पर कोई इस तरीके का जोकर लेकर आए, तो ये क्या है, ये फेक है, कोई भी इसको पकड़ लेगा, कोई भी समझ लेगा। तो क्या होता है सेलो फेक और क्या होता है डीप फेक, और क्यों प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा सेलो फेक को बोला गया कि डीप फेक से भी ज्यादा खतरनाक है।
क्यों है खतरनाक? सोच के देखो, आज की डेट में अगर कोई ऐसी वीडियो यहाँ पर डाली जाती है जिसमें प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब जो हैं वो यहाँ पर किसी चीज को समझाने की कोशिश कर रहे हैं और यहाँ पर एक कॉन्टेक्स्ट उन्होंने दिया, स्टार्टिंग में एक कहानी सुनाई, उस कहानी में उन्होंने बताया कि किस किस तरीके से चीजें जो हैं वो मैंने की हैं और फिर आगे चलकर पूरी कहानी कंप्लीट हुई। पर किसी ने उस कहानी का एक क्लिप कट कर लिया और उस क्लिप में उन्होंने कुछ ऐसी बात बोल रखी थी जिसको सुनकर लोग जो हैं वो गुस्सा हो गए और सड़कों पर उतर आए। तो ये क्या है? ये है सेलो फेक। सेलो फेक मतलब क्या है? ओरिजिनल कंटेंट को थोड़ा सा छेड़खानी करके इस तरीके से कन्वर्ट कर देना कि लोग जो है उसको अंडरस्टैंड भी कर पाए, पर लेकिन रियलिटी में पता भी रहे कि हाँ कुछ ना कुछ गड़बड़ की जा रही है एक तरीके से, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। मतलब उदाहरण के तौर पर मैं आप लोगों को समझाना चाहूं तो यहाँ पर इसमें एआई का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। यहाँ पर किसी इंसान का सर था, प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने उसको अवार्ड दिया तो उस इंसान का सर हटाकर यहाँ पर राहुल गांधी साहब का सर लगा दिया। तो ये है सेलो फेक की कैटेगरी में आने वाली कैटेगरी। मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल सेलो फेक में नहीं होता है, उसमें नॉर्मल फोटोशॉप वगैरह का इस्तेमाल कर कर एक इंसान जो है वो ऐसी चीज कन्वर्ट कर देता है जो कि यहाँ पर एक तरीके से डी ग्रेड का मटेरियल बनाना आप लोग इसको बोल सकते हैं, फोटोशॉप वगैरह का इस्तेमाल कर कर। और आज की डेट में किसी वीडियो में से छोटी वीडियो काट कर उसको वायरल कर देना, तो ये है सेलो फेक। तो यानी कि यहाँ पर सॉफ्टवेयर जो टूल है उनका इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि डीप फेक में क्या है, डीप फेक में क्या है, डीप फेक में यहाँ पर इस लड़के को लड़की बना दिया गया, ये है डीप फेक। डीप फेक का खतरनाक उदाहरण क्या है? ये सबसे ज्यादा खतरनाक उदाहरण लगा और बहुत ज्यादा वायरल हुआ। हमारे देश के अंदर में जो महिला पहलवान है वो प्रोटेस्ट कर रही थी सड़कों पर, यहाँ पर काफी लार्ज स्केल पर अपना जो बेसिकली एक जो कुश्ती फेडरेशन चेयरमैन थे उनको हटाने के लिए। तो यहाँ पर ये बस में गई, इनको पुलिस पकड़ कर ले गई, तो इन्होंने ये सेल्फी डाली अपना प्रोटेस्ट करते हुए कि हमको पुलिस पकड़ कर ले जा रही है, और इसको यहाँ पर डीप फेक की हेल्प से इनको हंसा दिया। यानी कि बाहर तो ये प्रोटेस्ट कर रही है और अंदर देखो कितने मजे ले रही है, ये हंस रही है। और ये किया कैसे जाता है? ये किया जाता है ऐसे, यानी कि ये इंसान सीरियस है, इसके लिप्स को यहाँ पर चेंज कर कर ऐसा होठ बना दिया और यहाँ पर ये इंसान जो है अब हंसता हुआ आप लोगों को यहाँ पर नजर आ रहा है। ये कंडीशन आप लोग समझ रहे हैं। यहाँ पर अभी कुछ दिनों पहले एक कोरियन, पता नहीं कोई कोरियन सीरीज है, उसकी एक वीडियो मेरे सामने आई थी, मैंने उसको देखा था। उसमें एक बहुत ही बड़ी कंपनी का मालिक रहता है, वो क्या करता है, वो बहुत ही ऐसा रहता है कि उसको ये है कि मैं कभी भी अगर हंसूँगा तो मैं नेचुरल हंसी हंसूँगा, मैं कभी फेक हंसी अपने चेहरे पर लेकर नहीं आऊंगा। तो यहाँ पर वो उसने ये बात बोली, तो पर लेकिन उसको अपनी कंपनी के लिए एडवर्टीजमेंट बनाने थे, तो एडवर्टीजमेंट बनाने के लिए उसको थोड़ा सा हंसते हुए दिखाना था, जबकि उसका हंसने का बिल्कुल मन नहीं था। तो यहाँ पर उसके नॉर्मल फोटो लिए और उसकी कंपनी ने उसको एडिट कर कर हर एक फोटो में हंसा दिया। तो ये क्या था? ये था यहाँ पर डीप फेक, यानी कि बिना उसकी इजाजत के भी यहाँ पर उसको हंसा दिया गया। तो ये डीप फेक की कैटेगरी में आता है। तो सोच के देखो, ये प्रोटेस्ट जिसके लिए लोग काफी ज्यादा सड़कों पर आए और यहाँ पर जब पता चला यार ये तो मजे ले रही है, बस में बैठी हुई हंस रही है खिलखिलाकर और बाहर जो है ड्रामे कर रही है, तो क्या ये प्रोटेस्ट जो है वो आगे बढ़ पाएगा? वो प्रोटेस्ट वहीं का वहीं रुक जाएगा, क्योंकि उसकी बैकबोन जो थी ये थी हमारी दो प्लेयर। दोनों के नाम बताइए, देखता हूं आप में से कौन-कौन पहचान पाता है। तो डीप फेक में आप लोग कोई भी डिफरेंस क्रिएट नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि वहां पर बाकायदा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि जो यहाँ पर सेलो फेक है उसके अंदर में कोई भी फोटोशॉप सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर कर उस चीज को कन्वर्ट कर दिया जा रहा है। तो सेलो फेक जो है उसमें जो फेक वीडियो है वो मैनुअली और सेलेक्टिवली एडिट की जाती है नॉर्मल सॉफ्टवेयर की तरीके से। आप लोग बोल सकते हैं कि एक ओरिजिनल वीडियो में से कंटेंट निकालकर यहाँ पर क्रिएट कर दिया जाता है, बिना किसी कॉन्टेक्स्ट के उसको डाल दिया जाए तो वहां पर वो एक अलग ही उदाहरण देकर जाता है। ठीक है, एक उदाहरण एक उदाहरण के तौर पर बताता हूं, राहुल गांधी साहब के द्वारा किसी रैली के अंदर में एक एग्जाम्पल दिया गया कि इधर से आलू डालो इधर से सोना निकलेगा, तो वो एक उदाहरण दे रहे थे किस तरीके से किसानों को फायदा पहुंचा सकते हैं, और वो वीडियो इतनी वायरल हो गई जिसकी कुछ हद नहीं है, उसका आगे पीछा काट दिया और बीच में से वीडियो डालकर वो वायरल कर दी यहाँ पर। तो सेलो फेक जो है वो लो क्वालिटी का डीप फेक आप लोग बोल सकते हैं। इसीलिए जो मैंने यहाँ पर आप लोगों के सामने ये वीडियो लगाई, इसमें मैंने आप लोगों को बोला ये क्या है, ये है एबीबास यानी कि एडिडास का सस्ता वर्जन, तो ये है सेलो फेक। और डीप फेक क्या है, वो है बिल्कुल ओरिजिनल बना देंगे, आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा कि कौन है ओरिजिनल और कौन है फेक, वो वाला आप लोगों को देखने को मिलेगा डीप फेक। तो डीप फेक और सेलो फेक में अब आप लोगों को डिफरेंस नजर आ गया होगा, कोई पहचान नहीं सकता इसको, एक नॉर्मल लड़की बोलेगा, जबकि यहां पर इस लड़के से ये लड़की क्रिएट की गई है, ये है डीप फेक। तो आप लोगों से कोई कल को पूछे क्वेश्चन के फॉर्म में भी, तो डिफरेंस आप लोगों को बता दिया मैंने कि क्या है डीप फेक क्या है सेलो फेक। इसमें कोई भी डिफरेंस अगर अब आप आज के डेट में नॉर्मल लाइफ में भी आप लोग चाहो तो आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हो। तो यहाँ पर इसको लेकर क्यों अभी मैं आप लोगों को ये समझा रहा हूं, क्योंकि यूरोपियन यूनियन के अंदर भी यहाँ पर इसके ऊपर में बहुत बड़ी बड़ी बातें बोली गई कि अभी दुनिया भर में इलेक्शन हो रहे हैं और लगभग दुनिया भर में 50% पॉपुलेशन जो है वो इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेगी। तो यूरोपियन यूनियन ने Facebook, Google, Instagram, Twitter, Telegram या यहाँ पर टिकटॉक भी चलता है आज की डेट में, उन सबको एक वार्निंग दे दी है कि डीप फेक को कंट्रोल करना तुम्हारा काम है, कोई भी ऐसी चीज वायरल नहीं होनी चाहिए जो कि यहाँ पर आज की डेट में इलेक्शन वगैरह पर इंपैक्ट डालती हुई यहाँ पर नजर आए। तो सोच के देखो कि दुनिया भर में बड़ी बड़ी आज की डेट में पॉलिटिकल पार्टी भी इस चीज को लेकर यहाँ पर इस तरीके से सतर्क है, यहाँ पर आज समझ सकते हैं। और ऐसे ही उदाहरण आप लोगों को देखने को मिलेंगे, अर्जेंटीना से निकल कर आया था, प्रेसिडेंट बना दिया भाई साहब डीप फेक की हेल्प से। हमारे देश के अंदर में इंसान की डेथ हो चुकी है और उस इंसान से यहाँ पर डीप फेक के थ्रू यहाँ पर एक तरीके से मैसेज दिलाया जा रहा है। ये कंडीशन आप लोग देखने को मिलेंगे। इसी के चलते कई सारी फैक्ट चेकर मशीन भी रखी गई कि इन चीजों को कंट्रोल किया जाए। तो क्वेश्चन भी अगर मैं आप लोगों से यहाँ पर दूं, डीप फेक तो आप लोगों ने पढ़ लिया था, आज एक नया कॉन्सेप्ट सीखने को मिला जिसका नाम है सेलोफेक्स। तो सेलोफेक्स का मतलब क्या है कि यहाँ पर पिक्चर को बिना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किए हुए बनाना, पर लेकिन यहाँ पर क्या बोला है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल कर कर सेलो फेक को बनाते हैं।
तो ये स्टेटमेंट क्या हो गई, यहाँ पर ये स्टेटमेंट गलत हो गई। सेलो फेक वीडियो जो है वो मैनुअली एडिट की जाती है, जैसे मैंने बोला ना सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल कर कर आप लोग उनका एडिट कर सकते हैं। तो ये याद रखना जो टर्म है सेलो फेक वो क्वालिटी में अगर आप लोग देखोगे वो एक अलग लोअर क्वालिटी पर आप लोगों को नजर आएगी डीप फेक के कंपेयर में। तो कौन सा आंसर सही है, one two two three one three या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो बस एक चीज अगर याद रख लोगे तो क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लोगे कि डीप फेक और सेलो फेक में डिफरेंस ये है कि यहाँ पर एआई का इस्तेमाल किया जा रहा है, यहाँ पर डीप फेक में सेलो फेक में एआई का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, नॉर्मल सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करके काम चलता है। तो आंसर यहाँ पर आप लोगों को बी देखने को मिलेगा। मैं आशा करता हूं कि पूरा का पूरा टॉपिक जो है वो आप लोगों को बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो बताइएगा, उसको दूर किया जाएगा। और जिस तरीके से आप लोग इसको नॉर्मल लाइफ में भी समझना है आप लोगों को, क्योंकि ये आने वाले टाइम में हर जगह अपने आसपास भी आप लोगों को देखने को मिलने वाली है, ठीक है। फीडबैक जरूर देना कैसा लगा आप लोगों को यहाँ पर ये पर्टिकुलर टॉपिक, लाइक या फिर डिसलाइक कर कर बता सकते हैं। और फीडबैक का मतलब ये होता है कि आप लोगों को लाइक या डिसलाइक करना है, ना कि बस लाइक करना है। पसंद नहीं आए तो डिसलाइक करना भी आप लोगों का अधिकार होता है, तो इसलिए फीडबैक जरूर देना है। फिर भी कोई डाउट हो तो बताना, फिर उसको क्लियर किया जाएगा, ठीक है। इंटरेस्टिंग आर्टिकल था ना, आइए अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट आर्टिकल की ओर आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को थोड़ा सा आज का इंपॉर्टेंट डे तो रह गया आप लोगों को वही बता देता हूँ। International day of sport for development and peace, यानी कि आप लोग इंटरेस्टिंग चीज देखो कि स्पोर्ट यानी कि खेल का इस्तेमाल किया जाता है डेवलपमेंट, अगर बात करें तो यहाँ पर डेवलपमेंट मतलब एक तरीके से विकास के लिए और पीस मतलब शांति के लिए, और इसी की थीम भी इसी के इर्द गिर्द रखी जा रही है, sport for promotion of peace and inclusive society, यानी कि स्पोर्ट का इस्तेमाल करना है शांति के लिए और सारे समाज को साथ में लेकर चलने के लिए, सबका साथ और सबका विकास। आप लोगों ने अक्सर देखा होगा, मुझे याद आता है अभी भी, आप लोगों ने सुना ना पहले कि जब भी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में लड़ाई होती थी तो अक्सर क्या करते थे, चलो यार क्रिकेट खेलते हैं फिर से रिलेशन को नॉर्मल करते हैं। तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में अक्सर क्रिकेट खेला जाता था रिलेशन को नॉर्मल करने के लिए। तो वो चीजें आप लोगों ने यहाँ पर देखा होगा, ठीक है। तो मतलब कहने का क्या हो गया, मतलब कहने का यहाँ पर ये हो गया कि आज की डेट में भी यहाँ पर एक तरीके से स्पोर्ट जो है जैसे ओलंपिक वगैरह हो गया तो इस्तेमाल किया जाता है यहाँ पर किसके लिए, आज की डेट में कहीं ना कहीं पीस बनाने के लिए दुनिया भर के लोग जो हैं वो साथ में आकर यहाँ पर काम करते हैं। तो यहाँ से आप लोग इसको समझ सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट डे है, हल्का सा याद रखिएगा। और कई बार तो आप लोगों से थीम्स भी पूछ ली जाती है, तो अगर थीम भी आप लोग याद रखोगे तो आप लोगों को कोई कंफ्यूजन देखने को नहीं मिलेगा। डिटेल में डिस्कस करूंगा। ये डाउन टू अर्थ एक बहुत ही बेहतरीन मैगजीन होती है जिसके अंदर आर्टिकल छापा गया। यही आर्टिकल जो है द हिंदू के अंदर भी छापा गया था, जिसमें माइक्रोप्लास्टिक के बारे में बात की जा रही थी। और इतनी खतरनाक बात बोली गई थी कि मैंने सुनकर भी हैरान हो गया कि माइक्रोप्लास्टिक जो है वो ह्यूमन ब्लड के अंदर में भी एंट्री कर रही है।
सर नॉर्मली हमने सुना है सिंगल यूज प्लास्टिक या फिर वो प्लास्टिक जो डिग्रेडेबल, बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक, ये माइक्रो प्लास्टिक क्या होती है, ये कैसी प्लास्टिक है, आखिर कहां से नई प्लास्टिक आ गई, एक नई प्लास्टिक खोज दी है क्या हम लोगों ने? नहीं दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं है, ये कोई नई प्लास्टिक नहीं है, ये पुरानी ही शराब को नई बोतल में डालकर दिया जाने वाले का तरीका है। मतलब ये कोई नई प्लास्टिक नहीं है। हमारे पास में जितनी भी तरीके की प्लास्टिक है वो प्लास्टिक के जो छोटे छोटे कण टूटते हैं, मान लीजिए आज की डेट में आप लोग एक प्लास्टिक की बोतल से पानी पी रहे हो, तो जो प्लास्टिक की बोतल से पानी पी रहे हो तो उसमें से भी कुछ ना कुछ प्लास्टिक, बहुत ही माइन्यूट प्लास्टिक जिसको आप लोग अपनी आंखों से भी नहीं देख पाते हो, वो निकलकर आप लोगों के मुंह में जाती हुई नजर आएगी। प्लास्टिक की आज की डेट में आप लोग जैसे थाली खाते हो कई बार, तो प्लास्टिक के उसमें पैक होके थाली आती है। टिफिन खाते हो तो प्लास्टिक के टिफिन बॉक्स में खाना रख के ले जाते हो, तो कहीं ना कहीं प्लास्टिक की चम्मचों का इस्तेमाल करते हो। स्ट्रो पी रहे हो, जूस अगर पी रहे हो कहीं पर, तो प्लास्टिक का स्ट्रो आप लोग इस्तेमाल कर रहे हो। तो ये छोटी छोटी प्लास्टिक जो है वो हर टाइम आप लोग के शरीर में एंटर करती रहती है और इतनी खतरनाक हो चुकी है आज की डेट में कि ये आप लोगों की ब्लड के अंदर भी एंट्री कर रही है। ऐसी स्टडी देखने को मिली यहाँ पर। अगर ब्लड के अंदर प्लास्टिक जा रही है तो सोच के देखो ये कितने लार्ज स्केल पर आप लोगों के डीएनए तक भी चेंज कर सकती है आने वाले टाइम में। इस तरीके की स्टडी सामने निकल कर आई तो दुनिया को हैरान कर दिया कि ब्लड के अंदर में अगर जाएगी तो ऑर्गन को डैमेज करके रख देगी, कई सारे डिजीज आप लोगों की बॉडी में आप लोगों को लगती हुई नजर आएगी। तो इसीलिए खुद यहाँ पर यूएसए का जो नेशनल ओशियनिक और एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन है उसने इसको डिफाइन किया कि बताओ तो सही दुनिया को भाई ये प्लास्टिक है क्या। तो जब ये इसको डिफाइन कर रहे थे तो इन्होंने बोला घबराओ मत, ये कोई नई चीज नहीं है, ये कोई नया भूत नहीं है, ये तुम्हारे ही पास में रहने वाला भूत है, तुम्हारे घर का भूत है। तो यानी कि माइक्रो प्लास्टिक कोई नई स्पेसिफिक प्लास्टिक नहीं है, ये आप लोगों के पास में जो भी प्लास्टिक की जो भी इस्तेमाल करनी हुई चीजें हैं उन्हीं में से छोटे छोटे कण निकल कर आते हैं जो आप लोग डेली इस्तेमाल करते हैं और वो आप लोगों की बॉडी के अंदर में एंट्री करते हैं। ये हो सकता है कि जो आप लोग कपड़े पहनते हैं उसमें भी प्लास्टिक देखने को मिलती है, कार का टायर हो गया उसमें से निकल गई, ठीक है। इसी के अंदर में आप लोगों को देखने को मिलेंगे अलग अलग लेवल पर बहुत सारे उदाहरण हैं। अगर यहाँ पर मैं कंपेयर करके बताऊं तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, पॉलिथीन हो गई, इवन जो सबसे खतरनाक चीज इंटरेस्टिंग है, थोड़ा सा बता देता हूं आप लोग समझोगे। मैं जब भी गांव में आज भी जाता हूं ना गांव में, तो मैं नीम की दतुन तोड़कर अपने दांतों को साफ करता हूं। मतलब आज की डेट में भी गांव के अंदर में नीम की दतुन इस्तेमाल की जाती है, पर ज्यादा नहीं, लोगों ने यूज करनी छोड़ दी है। पहले तो बहुत ही किया करते थे। मैं तो खासकर, और नीम की जो छोटी छोटी कुंपल होते हैं ना, वो आगे की छोटे छोटे महीन महीन से पत्ते होते हैं, वो अगर आप लोग खाओगे डेली तीन चार खाली पेट, तो आप लोगों के लिए मेडिसिन का काम करेगा, आप लोगों के ब्लड को प्योर करने का काम करेगा। पर लेकिन आज की डेट में क्या करते हैं हम लोग, ब्रश इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों वो ब्रश आप लोगों ने अगर ध्यान से देखा होगा, एक टाइम पर उस ब्रश के आगे के जो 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 वायर्स हैं, जो उनको मतलब फूसड़े हैं, जो उसके वो छोटे छोटे से जो वायर्स हैं, उनको घिसते घिसते ऐसा हो जाता है कि वो घिस जाते हैं। घिस जाते हैं मतलब वो आप लोगों ने देखा होगा खत्म हो जाते हैं कई बार, तो ब्रश जो होता है वो नीचे घटता चला जाता है, उसमें से भी प्लास्टिक निकल निकल कर आप लोगों की बॉडी के अंदर में एंट्री कर रही है। तो सर क्या करें, ब्रश करना छोड़ दे? देखो मैं ये नहीं कह रहा कि ब्रश करना छोड़ दें, पर लेकिन इतना जितना आप लोग अपने लेवल पर कर सकते हैं उतना तो एटलीस्ट आप लोग अपने आप को संभाल सकते हैं। ये तो वही बात हो गई कि सामने शेर खड़ा हुआ है और शेर के मुंह में जाकर अपना सर दे दो कि ले भाई शेर काट ले मुझे। जहां जहां पर आप लोग चाहें वहां पर तो कम से कम आप लोग चेंज कर सकते हैं। अगर खाना खा रहे हैं तो प्लास्टिक के बर्तन को छोड़कर स्टील के बर्तन का इस्तेमाल आप लोग कर सकते हैं। इसी के साथ में अगर एटलीस्ट गांव में है तो वहां पर आप लोग दतून का इस्तेमाल कर सकते हैं, नीम की कोपल वगैरह तोड़कर उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर पानी पी रहे हैं तो आप लोग कॉपर की बोतल या फिर स्टील की बोतल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कहीं पर खाना खा रहे हैं तो प्लास्टिक की चम्मच या प्लास्टिक की प्लेट छोड़कर आप लोग वहां पर स्टील की चम्मच या फिर जो पत्तल होती है पुराने टाइम पर, इवन उसमें भी रख के खा ले तो कोई भी दिक्कत नहीं है। तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप लोग महात्मा बन जाओ, आप लोग कहीं पर जंगल में जाकर रहने लगो, पर जहां जहां पर अपने लेवल पर चेंज कर सकते हो। आप लोग जूस पीने जा रहे हो तो स्ट्रो डाल के देता है एक मिनट में जूस वाला, मना कर दो स्ट्रो लेने से यार, डायरेक्टली जूस पी लो। आप लोग कोशिश करो कि जूस को प्लास्टिक के गिलास में मत लो, उसको कागज के गिलास में लो जब भी आप लोग अगली बार जूस पीने जाओ। कहीं चाय पीने जाते हो तो अगर कुल्हड़ में चाय मिलती है तो कुल्हड़ में चाय पी लो, मत लो किसी प्लास्टिक के कप में आप लोग चाय। ये छोटी छोटी चीज भी आप लोग अपने लेवल पर इंप्लीमेंट कर कर इसको चेंज कर सकते हो, ये मैं आप लोगों को यहां पर बताना चाह रहा हूं। तो माइक्रो प्लास्टिक कोई अलग प्लास्टिक नहीं है, हमारे ही आसपास में इस्तेमाल हुई चीजों में से निकल कर आने वाली ये प्लास्टिक है। और जब ये टूट टूट कर छोटे छोटे महीन कणों में जाकर समाती है, और फिर जब आप लोग देखो यहाँ पर सबसे खतरनाक चीज सर ये ब्लड स्ट्रीम में कैसे पहुंच गई। एक तो डायरेक्टली हम लोग खा रहे हैं भाई साहब दबा दबा कर प्लास्टिक, दूसरा आप लोगों को देखने को मिलेगा हम वो चीज खा रहे हैं जो प्लास्टिक खा रही है। आज की डेट में गायें भी सड़कों पर आप लोगों को प्लास्टिक की पॉलिथीन खाती हुई नजर आएगी। आज की डेट में समुद्र के अंदर में इतना प्लास्टिक भरा हुआ है जिसकी कुछ हद नहीं है, और मछलियों तक प्लास्टिक खाती हुई नजर आती है। और मछलियों का सेवन हम कैसे करते हैं, मान लीजिए मछली आज की डेट में प्लास्टिक खा रही है, उस मछली को कोई चिड़िया खा रही है, उस चिड़िया या फिर किसी जानवर को हम लोग खा रहे हैं। आप लोग अगर थाईलैंड वगैरह में जाओगे तो वहां पर ओशियन फूड जो है वो बेसिक है वहां पर, और सोच के देखो ओशियन यानी कि समुद्र के अंदर में कितनी प्लास्टिक भरी हुई है। तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट वे में आप लोगों ने एक कहानी सुनी होगी कि जैसा बोओगे यार वैसा ही काटोगे, और वो बिल्कुल सटीक बैठती हुई यहां पर नजर आती है। और आप लोग इसका रिजल्ट आप लोग देख सकते हैं कि ब्लड के अंदर में आज की डेट में प्लास्टिक पहुंच रही है। सबसे खतरनाक चीज बता दूं आप लोगों को, आप लोग चाहे पहाड़ों की ऊंचाई पर पहुंच जाना, माउंट एवरेस्ट पर या आर्टिक आर्टिक ओशन यानी कि जो हमारा जो समुद्र है ना उसके आप लोग नॉर्थ पोल पर पहुंच जाना जो हमारी पृथ्वी है, और इसी के साथ में चाहे साउथ पोल पर पहुंच जाना, चाहे आप लोग समुद्र की जो सबसे गहराई वाली जगह है वो है मैराइन ट्रेंच, आप लोग चाहे वहां पर पहुंच जाना, हर जगह प्लास्टिक आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये कंडीशन है आज की डेट में प्लास्टिक की, यानी कि आप लोग बच नहीं सकते। आप लोग टायर के बारे में बात करें, कपड़े के बारे में, फूड पैकेजिंग के बारे में, बैग्स के बारे में, कॉस्मेटिक के बारे में, मतलब जो भी आज की डेट में डायरेक्ट इनडायरेक्ट वे में आप लोग यूज कर रहे हो। ये मोबाइल भी आप लोग जो हाथ में लिए बैठे हो जिससे वीडियो देख रहे हो या फिर लैपटॉप पर वीडियो देख रहे हो या फिर टीवी पर वीडियो देख रहे हो, तो इसमें भी दुनिया भर का प्लास्टिक आप लोगों को देखने को मिलेगा। इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं कि आप लोग प्लास्टिक से घिरे हुए हो आज की डेट में। तो बचना तो मुश्किल है भाई साहब, पर हाँ prevention is better than cure. आप लोग थोड़ा सा कम जरूर कर सकते हो इसको, और जहां जहां पर भी कम कर सकते हो अपने लेवल पर वहां पर कम करो, क्योंकि इसका पॉजिटिव इंपैक्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। ऑल्टरनेटिव इस्तेमाल करो। पुराने टाइम पर कच्चे मिट्टी के बर्तन हुआ करते थे, उसमें हम लोग सामान रखा करते थे। आज की डेट में रसोई के अंदर में सारा सामान जो है प्लास्टिक के डब्बों में रखा हुआ आप लोगों को मिलेगा। तो इससे अंदाजा लगाइए कि प्लास्टिक जो है वो कहाँ घुस चुकी है हमारी जिंदगी के अंदर में। तो इसीलिए यहाँ पर इसके बारे में जब स्टडी की जा रही है तो अब पता चल रहा है कि इससे फालतू क्या हो गया यार, वो हमारे खून में घुस गई है प्लास्टिक। इससे फालतू और क्या हम लोग प्लास्टिक से एक्सपेक्ट करते हैं। तो इसी के चलते अवेयरनेस फैलाने की यहाँ पर बात की जा रही है कि प्लास्टिक को कैसे रोकें आज की डेट में, ठीक है। तो यहाँ पर इसके चलते ह्यूमन हेल्थ पर ये इंपैक्ट डाल रही है। ह्यूमन हेल्थ तो छोड़ो, ये तो एक सेकेंडरी चीज हो गई यहाँ पर, ये फाउंडेशन हिला रही है यार आज की डेट में। हेल्थ तो बाद में बिगड़ेगी, फाउंडेशन हिला रही है यहाँ पर। चाहे आप लोग कहीं पर भी चले जाओ, वहीं पर ही आप लोगों को देखने को मिलेगा, समुद्र में देखने को मिलेगा, इंसान के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये इसको लेकर ऐसा नहीं कि हम लोगों ने रूल और रेगुलेशन नहीं बनाए, हम लोग इसके ऊपर काम नहीं कर रहे। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे डेली मैं आप लोगों को बोलता हूं कि भाई साहब जिंदगी सुधार लो, कुछ कर लो, अपने बारे में सोच लो। ऐसे ही भाई साहब बोला तो है 2019 में प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा गणतंत्र सॉरी स्वतंत्रता दिवस यानी कि 15 अगस्त की जब लाल किले से उन्होंने एक तरीके से स्पीच दी थी, उसमें बोला था 2022 तक सिंगल यूज प्लास्टिक हम लोग खत्म कर देंगे देश के अंदर से। 2019 में बोला गया था ये। आज यही डिस्कशन मैं 2024 में बैठ के कर रहा हूं और 2024 का भी अप्रैल का महीना है। तो सोच के देखो हम लोग कितना सीरियस हैं इन चीजों को लेकर और कितना कंट्रोल कर रहे हैं। प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल 2016 में आ गए थे। यूनाइटेड अगर बात करें नेशन का प्लास्टिक कलेक्टिव ये सिस्टम है, आज की डेट में भी वर्ल्ड वाइड फंड के साथ में काम कर रहे हैं। और एक बार तो इतना बवाल मचा था इसको लेकर कि एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रेस्पॉन्सिबिलिटी लगा दी। मतलब क्या है कि जो भी प्लास्टिक को प्रोड्यूस करेगा यानी कि बनाएगा, वही इंसान जो है प्लास्टिक को जो है इकट्ठा करेगा और उसको रिसाइकिल करेगा। यहां तक भी रूल बना दिए गए हैं। रूल तो भाई साहब बहुत सारे हैं। रूल तो ये भी है कि मैंने आप लोगों को बताया कि मॉर्निंग में टाइम पर उठ जाया करो और अपने शेड्यूल बनाकर चीजों को फॉलो करो, पर लेकिन कितने हैं आप लोगों में से जो फॉलो करते हैं? गिन चुनकर वन परसेंट लोग होंगे। मैंने बोला ना कि अगर जो पांच चीजें मैं डेली बोलता हूं अगर वो भी इंप्लीमेंट करोगे तो वन परसेंट में आप लोग आ जाओगे, बहुत लोगों से आगे निकल जाओगे। ऐसे ही अगर हमारा अकेला देश अगर यहां पर ये काम करेगा तो सोच के देखो दुनिया भर में हमारी पॉपुलेशन लगभग सत्रह से अट्ठारह परसेंट है दुनिया की पॉपुलेशन की, तो कितने सारे लोगों को हम लोग सुधार पाएंगे। तो अपने अपने लेवल पर आप लोग चीजों को अवेयर कराकर आगे बढ़ सकते हैं और बहुत सारे लोगों की जान बचा सकते हैं। वरना ये प्लास्टिक जो है हर जगह आप लोगों को देखने को मिलेगी। इवन जो मैं आप लोगों को बोलता हूं ना, आज की डेट में ये ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर रही है कि आज की डेट में दुनिया भर की बीमारी इंसान के साथ में लगाती हुई नजर आ रही है। और इससे भी ज्यादा खतरनाक चीज क्या है, हर एक जगह प्लास्टिक भर भर के इस्तेमाल की जा रही है। इवन और तो छोड़ दो, जो घरों में पाइप लगे होते हैं कई बार पानी पीने वाली जो टोंटी होती है उसमें भी आप लोगों को प्लास्टिक यहाँ पर देखने को मिलेगी। और नॉर्मली ये माना जाता है कि प्लास्टिक, अगर आप लोग माइक्रो प्लास्टिक से निजात पाना चाहते हैं तो नॉर्मली पानी को उबाल कर भी पी सकते हैं, तो उससे भी आप लोग निजात पा सकते हैं। या फिर जो जो मैंने आप लोगों को बताई है वो सिस्टम अगर इस्तेमाल करो, प्लास्टिक का यूज करना ही अगर आप लोग ना के बराबर कर दो जहां जहां भी पॉसिबल है, तो भी आप लोगों को यहाँ पर चीजें जो है वो सुधरती यहाँ पर नजर आएगी। ठीक है, तो ये आप लोग समझ सकते हैं। अब माइक्रो प्लास्टिक में एक छोटी सी चीज आप लोगों को देखने को मिलेगी जिसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था, ये है माइक्रोबीड्स। माइक्रोबीड्स जो है ये एक कंसीडर हार्मफुल मैरीन इकोसिस्टम के लिए एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि माइक्रो प्लास्टिक की कैटेगरी में आप लोग बोल सकते हो सॉलिड एक मिलीमीटर साइज का आप लोग को डायमेंशन का देखने को मिलेगा। माइक्रोबीड्स एक मिलीमीटर साइज में आप लोग बोल सकते हैं और वन मिलीमीटर साइज में लेस देन उससे भी एक ऐसा प्रोडक्ट जिसको आप लोग माइक्रोबीड बोल सकते हैं, तो जो यहाँ पर मैरीन सिस्टम को इंपैक्ट करता हुआ नजर आता है। तो ये क्वेश्चन भी यहाँ पर यूपीएससी ने डायरेक्टली आप लोगों से पूछ लिया, यानी कि प्लास्टिक से इतना सदमा है कि यूपीएससी भी उससे धड़ाधड़ क्वेश्चन पूछ रहा है आप लोगों से कि भाई साहब सुधर जाओ। तो मैं जानना चाह रहा हूं कि हमने भी कोई इनिशिएटिव ले रखे हैं? हाँ, बहुत सारे इनिशिएटिव हैं यार हमारे देश के अंदर भी, ये सारे के सारे इनिशिएटिव है। अगर लिखने के लिए कुछ आ जाए तो याद रख लेना, नहीं तो भाई साहब जिंदगी चली रही है मेरी भी और आप लोगों की भी, दिक्कत तो कुछ है नहीं है। ठीक है, ये क्वेश्चन है आप लोगों के सामने जिसका मॉडल आंसर आप लोगों को मिलेगा। अब तक टोटल मिलाकर 326 मॉडल आंसर आप लोगों को ग्रुप में मिल चुके हैं। अभी 327वां आज आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहाँ पर सिंगल यूज प्लास्टिक क्या है, डिस्कस करने हैं, चैलेंजेस वगैरह क्या है, इसके बारे में आप लोगों को बताया जाएगा। और फिर से बोल रहा हूं मैं आप लोगों को जो चीजें बोलता हूं उसमें थोड़ा सा सीरियस लेकर चीजों को सुन लिया करो। मैं आप लोग कहता हूं कि हाँ आप लोग आंसर राइटिंग कर लो, तो आंसर राइटिंग का मतलब है कि आंसर राइटिंग कर लो। अगर आप लोगों को मॉडल आंसर मिल रहे हैं तो इसका मतलब है आप लोगों को इसलिए मॉडल आंसर दिए जा रहे हैं ताकि आप लोग उसको प्रैक्टिस करो। अगर प्रैक्टिस नहीं करना है तो क्यों पैसे फूक रहे हो यार, ये तो बता दो। चार सौ निन्यानवे रुपए कम नहीं होते हैं, इनको इस्तेमाल कर लो यार, कहीं और अच्छी जगह इस्तेमाल कर लो, या ग्रुप में जुड़कर बैठ गए हो वहां पर, वहां पर क्या बैठकर वहां पर शासन, वो क्या कहते हैं <laughs> वहां पर वो योगा कर रहे हो बैठ के कि सांस ले रहे हो सांस छोड़ रहे हो। जब नहीं ज्वाइन करना, जब नहीं लिखना था तो क्यों ज्वाइन किया यार। ये मान लीजिए ये कम है प्राइस की, हाँ ठीक है यार पूरी जिंदगी के लिए चार सौ निन्यानवे देने हैं तो चलो ज्वाइन कर लेते हैं। मत करो यार, मत करो, मैं आप लोगों को बोलता हूं मत करो। दुनिया भर के लोग ने एनसीईआरटी ज्वाइन कर रहे हैं, क्यों ज्वाइन कर रहे हो यार, मत करो ना जब आप लोगों को टेस्ट नहीं देना है। अभी मैं देख रहा था, मैंने कहा ज्वाइन इतनों ने कर रखा है यार, टेस्ट नहीं दे रहे, मतलब चाहते क्या हो ये तो बता दो, <laughs> किस लिए कर रहे हो यार ये तो बता दो। आप लोगों के पास में फ्री पैसा आ रहा है क्या, जिनको जरूरत है यार उनको दे दो ले जाकर। ठीक है भाई साहब चार सौ निन्यानवे दे रहे हैं, सत्तर टेस्ट दे रहे हैं भाई साहब, चलो ज्वाइन कर लेते हैं। मतलब टेस्ट नहीं देना, बस ज्वाइन कर लिया दिल को तसल्ली देने के लिए। रियलिटी में यार अगर मेहनत की जा रही है इतनी सारी तो उसमें थोड़ा सा इस्तेमाल कर लो चीजों को, वरना तो रहने दो, क्यों फालतू में कर रहे हो। ठीक है, तो ये चीजें हैं बस, मैं आशा करता हूं कि आप लोग चीजों को समझोगे और ढंग से इस्तेमाल करोगे। चलिए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, इंटरेस्टिंग है, आप लोगों का मजा आएगा। और एपीजे अब्दुल कलाम सर के बारे में बातें करेंगे यहाँ पर। <coughs> इसके बारे में अगर मैं आप लोगों से बातें करूं, हमारा देश एक टाइम पर ऐसा था, देखो दुनिया में ना एक इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, पहले इस आर्टिकल को बाद में पहले एक छोटी सी चीज बताता हूं। जब हमारे देश के ऊपर में पाकिस्तान जो है वो अटैक किया करता था, तो पाकिस्तान को काफी अच्छा खासा सपोर्ट मिला करता था यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से। आगे चलकर यहाँ पर चाइना की गोद में बैठ गया और चाइना ने एक पालतू पेट की तरीके से पाकिस्तान का इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दिया हमारे खिलाफ, और पाकिस्तान ने दबकर एक तरीके से हमारे खिलाफ जो है वो साजिश रची और हम लोग इसकी वजह से परेशान भी हुए। हमारे देश के अंदर में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन निपटी, यानी कि हमारे देश के अंदर में कभी अटैक किए जा रहे, कभी लोगों को मारा जा रहा है, तो हम उससे परेशान भी हुए। हम लोगों ने इंटरनेशनल लेवल पर जाकर बोला भी लोगों को कि भाई यार पाकिस्तान परेशान कर रहे हैं, हम कुछ करेंगे तो फिर तुम चिल्लाओगे कि भाई साहब बहुत एक अपने से कमजोर देश को मार डाला, तो इसलिए हम कह रहे हैं सुन लो यार हमारी कि पाकिस्तान जो है वो टेररिस्ट फैला रहा है। दुनिया ने टेररिज्म वर्ड को एक्सेप्ट ही नहीं किया, मतलब वो मानने के लिए तैयार ही नहीं रहते कि यहाँ पर ये टेररिज्म है। और तब जाकर यहाँ पर माना जब इनका बाप निकल कर आया आईएसआईएस, इस्लामिक स्टेट वाला जो पोर्शन निकल कर आया सीरिया और इराक से, तब यहाँ पर उसने यहाँ पर धमाल मचाना स्टार्ट किया। फ्रांस में जाकर धड़ाधड़ लोगों को मार दिया, यूएसए यहाँ पर आया, यूएसए की बिल्डिंग उड़ा दी यहाँ पर, मतलब इनके घर पे जाकर घुसकर मारना स्टार्ट किया। तब इनको समझ में आया यार भारत भी तो कुछ बोला करता था कि हाँ टेररिज्म जैसी कोई चीजें, तब इनको समझ में आया कि टेररिज्म जैसी कोई चीजें होती हैं। ऐसे ही जब हम लोग बोल रहे थे यार पाकिस्तान और चाइना जो है वो हमारे लिए खतरा है, हमको भी कुछ कर लेने दो, हमारे पास में कुछ हथियार होने चाहिए, तो इन्होंने हमारे ऊपर सैंक्शन लगाने स्टार्ट कर दिए अगर हम लोगों ने न्यूक्लियर एक्सपेरिमेंट किया। तो तब उस टाइम पर हमारे देश के अंदर में डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम सर को लगा कि यार कुछ करना पड़ेगा वरना ये दुनिया जीने नहीं देगी। क्योंकि आप लोगों ने अक्सर देखा होगा अगर मोहल्ले में किसी इंसान के पास में बंदूक है ना, भाई साहब गांव के अंदर अगर जाओगे आप लोग यहाँ पर, तो छत पे बैठकर वो सबको दिखाता हुआ उसकी नाली साफ करता है कि देख मेरे पास में बंदूक है। पर उसके सामने एक और घर, एक कोई नया इंसान एक घर बना के आया, वो अपनी तोप लेके बैठ गया छत पे, तो बंदूक वाला जो है वो दब के रहेगा। तो ये डिटरेंस क्रिएट करने का काम करता है। अब यहाँ पर वही चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। हमने ये नहीं इसलिए बनाई कि हम लोग भाई साहब मारेंगे दुनिया को, कम से कम कोई हमारे ऊपर अटैक करने से पहले एक हजार बार सोचे, बस हमको इतना चाहिए। तो integrated guided missile development programme doctor APJ Abdul Kalam sir के द्वारा स्टार्ट किया गया था यहाँ पर ये। और ये एक ऐसा प्रोग्राम था जो आज की डेट में हम लोगों को अपने ऊपर डिपेंडेंट बना रहा है, यानी कि इंडिजिनसली हम लोगों ने डेवलप की हैं चीजें और दुनिया को बेच भी रहे हैं। अभी देखा ना आप लोगों ने, ब्रह्मोस मिसाइल फिलीपीन के लिए हम लोगों ने तैयार करी, तो इससे आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं तो कितना शानदार ये प्रोग्राम हम लोगों ने डेवलप किया। तो इसी प्रोग्राम को हम लोगों ने स्टार्ट किया था 26 जुलाई 1983 में। और इसी प्रोग्राम के अंदर में आप लोगों को मिसाइल देखने को मिलेगी पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, आकाश और नाग। और अभी जो आर्टिकल है वो किसके बारे में है यहाँ पर, ये अग्नि मिसाइल के बारे में है। यहाँ पर अग्नि पी लिखा हुआ आ जाए तो समझ लेना अग्नि प्राइम के बारे में बात की जा रही है यहाँ पर। और डीआरडीओ के द्वारा यहाँ पर स्ट्रेटेजिक फोर्स के साथ मिलकर यहाँ पर इसको उड़ीसा के कोस्ट पर टेस्ट किया गया कि हाँ ऐसा कुछ हम लोग करने वाले हैं।
इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पर याद रखना, जैसे अग्नि हो गया, जैसे पृथ्वी हो गया, अग्नि हो गया, त्रिशूल हो गया, आकाश हो गया, नाग हो गया, तो ये वो मिसाइल सिस्टम है जो कि हमारे देश के अंदर में आज की डेट में हम लोग को इंडिपेंडेंट बना रहा है और डिटरेंस क्रिएट करने का भी काम है। तो इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जब स्टार्ट किया गया था ये 1983 में आप लोगों को देखने को मिलेगा, अप्रूव किया गया और शानदार तरीके से काम हुआ। और आज की डेट में हमारे पास में इतनी सारी मिसाइल सिस्टम आप लोगों को देखने को मिलेगी। इवन एक मिसाइल तो ऐसी है जिसके बारे में बात की जा रही है, अग्नि फाइव तक तो हम लोगों ने काम कर लिया था, अभी अंडर डेवलपमेंट जो चल रही है वो है अग्नि सिक्स मिसाइल। और अग्नि सिक्स मिसाइल जो है, अग्नि फाइव मिसाइल को हम लोगों ने बोला था कि इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, मतलब क्या है, एक ऐसी मिसाइल जो कि एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट पर वार करेगी। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह कि अगर इंडिया से हम लोग यहाँ पर मारना चाहे तो हम लोग यहाँ पर अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर ही मार सकते हैं। हम लोग मतलब इसकी जो रेंज है पांच हजार किलोमीटर आप लोग देख लो, तो पांच हजार किलोमीटर आसपास किस किस को हम लोग धर सकते हैं, उससे आप लोग अंदाजा लगा लो। तो इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल हम लोगों ने बना डाली दोस्तों, और ये आसान नहीं था, आग का दरिया था, तैर के जाना था, ये आप लोग समझ लो। अग्नि सिक्स मिसाइल जो है वो ग्यारह से बारह हजार किलोमीटर वार करने वाली मिसाइल होगी, जो कि पांच हजार वाली है उसको पांच की जगह आठ तक भी बोला जा रहा है, उससे भी और लगभग डबल हम लोग यहाँ पर ट्राई कर रहे हैं। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। वो पचास की थी, पचास केजी की, ये पचपन किलो की आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये हमारे देश के अंदर में सिस्टम है। तो आज की डेट में हर एक लेवल की मिसाइल है हमारे पास में, सात सौ से बारह की रेंज की, दो हजार से साढ़े तीन हजार की, साढ़े तीन हजार से साढ़े पांच हजार की, साढ़े पांच से साढ़े चार, पांच से आठ और या फिर अब यहाँ पर ग्यारह से बारह। तो आने वाले टाइम में हम लोगों को किसी के ऊपर में डिपेंडेंट होने की जरूरत नहीं है। रेंज अगर आप लोग देखोगे तो अग्नि फाइव कहां कहां तक वार कर सकती है, तो ये आप लोग यहाँ पर अंदाजा लगा लो कि यहाँ पर मंगोलिया, चाइना वाले, कजाकिस्तान, इवन यूरोप के भी बहुत सारे एरिया को कवर कर लेगी अगर ये मार करने पर आएगी। तो इसको कहते हैं इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, यानी कि एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट पर वार करने वाली मिसाइल। तो ये सिस्टम आज की डेट में हमारे पास में है, तो है नहीं एक तरीके से बेहतरीन चीज यहाँ पर ये। अब आप लोगों को इसके ऊपर में मैं इतना डिटेल में क्यों पढ़ा रहा हूँ, इसको इतना घुस घुस के क्यों पढ़ा रहा हूं मैं, और यहाँ पर अग्नि के बारे में अगर आप लोगों से कोई पूछे तो यहाँ पर ये कैसी मिसाइल है इसके बारे में भी मैं आप लोगों से बात करूंगा, क्योंकि अक्सर क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो इसलिए मैं डिटेल में आप लोगों से बात करूंगा इसके बारे में थोड़ी सी और, और जब भी क्वेश्चन के बारे में भी मैं आप लोगों से बताऊंगा कि क्वेश्चन कैसा बनेगा यहाँ से, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा चुके हैं। अभी उससे पहले हम लोग पहले बात कर लेते हैं अग्नि प्राइम मिसाइल के बारे में। ये कैसी मिसाइल है अग्नि प्राइम? ये एक टू स्टेज एक तरीके से यहाँ पर जो एक सॉलिड प्रोपेलेंट सिस्टम के थ्रू यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। एक ऐसा सिस्टम जो कि एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं जो यहाँ पर एक बहुत ही एक शानदार सिस्टम यहाँ पर इस्तेमाल किया जा रहा है, जिससे कि यहाँ पर टू स्टेज में उसको लेकर चल रहे हैं हम लोग, ताकि आसानी से यहाँ पर हम लोग अपने टारगेट को हिट कर सकें लगभग दो हज़ार किलोमीटर की रेंज तक का।
ये जो सिस्टम है सरफेस टू सरफेस वार करने वाला आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। सरफेस टू सरफेस यहाँ पर याद रखना, ये आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसी के साथ में यहाँ पर जो इसको लॉन्च करने के लिए एक तरीके से आप लोगों को बोलेंगे यहाँ पर कैनिस्टराइजेशन एक तरीके से सिस्टम जो इस्तेमाल किया जा रहा है, जो कि यहाँ पर एक टाइम लेता है, यहाँ पर उसको और इंप्रूव किया जा रहा है सिस्टमेटिक वे में। और हम लोग आज की डेट में यहाँ पर कहीं ना कहीं अपना जो ये पर्टिकुलर सिस्टम है उसको एक तरीके से अच्छे से स्ट्रेंथ कर पा रहे हैं। तो अग्नि फाइव का जो एक नेक्स्ट एक्सटेंडेड वर्जन आप लोगों को देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर मतलब शॉर्ट रेंज है पर लेकिन आप लोग समझ सकते हैं एक एक्सटेंडेड वर्जन यानी कि प्राइम कैटेगरी में आप लोगों को यहाँ पर ये नजर आ रहा है। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, क्वेश्चन आप लोग जैसे मैं आप लोगों से पूछूं अगर यहाँ पर अग्नि फोर के बारे में आप लोगों से क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पर अग्नि फोर में क्या बोला कि सरफेस टू सरफेस वार करने वाली है। अभी मैंने क्या बताया, यस या फिर नो। बोला गया कि fuelled by liquid propellant only, मैंने टू स्टेज बताया तो लिक्विड अकेला नहीं है यहाँ पर, ठीक है। इसी के साथ में can deliver one ton nuclear warhead to 750 kilometre, sorry 7500 kilometre. मैंने बोला अभी पांच अगर हजार किलोमीटर की बात मैंने क्या किया आप लोगों से, अग्नि फाइव के बारे में बात की, तो ये वाली तो इतनी वार नहीं कर रही है यहाँ पर, तो इसलिए इसके बारे में याद रखना है यहाँ पर ये टू स्टेज सॉलिड यहाँ पर प्रपल्सन का इस्तेमाल करती है और 4000 तक का यहाँ पर देती है। इसलिए मैं कह रहा हूं कि रेंज अगर एक बार को याद रख लोगे तो अच्छे खासे क्वेश्चन का भी आप लोग यहाँ पर सोल्यूशन निकाल पाओगे। और एक बात आप लोगों को बता दूं, अगर आज की डेट में आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर जिस लेवल पर मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं इस लेवल पर अगर आप लोगों ने आकर पढ़ना स्टार्ट कर दिया तो आप लोगों को अपने सारे एग्जाम जो है वो कंफर्टेबल लगेंगे। यानी कि मैं आप लोगों को एक हाई लेवल पर ले जाकर पढ़ाता हूं, इस तरीके से आप लोगों को समझाता हूं ताकि आप लोग अब कोई भी भारत के अंदर में एग्जाम दे लो, आप लोगों को दिक्कत नहीं होने वाली है। क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछा गया देश के सबसे खतरनाक एग्जाम के अंदर में, और तीन स्टेटमेंट का क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पर। अगर आप लोग वनडे टाइप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इसमें से कोई सिंगल स्टेटमेंट भी क्वेश्चन बनकर आप लोगों के सामने आ जाएगी। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। ये सारे के सारे एक्सपेरिमेंट कहाँ पर किए जाते हैं ये भी आप लोगों से पूछा जा सकता है। नॉर्मली अगर आप लोग बोले कि which of the following statement incorrect बोला गया, तो यहाँ पर जो बी है ये इनकरेक्ट देखने को मिलेगा कि व्हीलर आइलैंड जो है वो सिचुएटेड है बे ऑफ बंगाल के अंदर में, कहां पर, वेस्ट बंगाल के अंदर में नहीं। व्हीलर आइलैंड जो है वो एपीजे अब्दुल कलाम सर के नाम पर रखा गया था, जहां से हम लोग एक्सपेरिमेंट करते हैं। और व्हीलर आइलैंड जो है वो सिचुएटेड है उड़ीसा के अंदर में, बे ऑफ बंगाल के अंदर में। तो ये आप लोगों से पूछा जा सकता है व्हीलर आइलैंड सिचुएटेड कहां पर है, ईस्ट कोस्ट पर सिचुएटेड है, ठीक है। तो ये आप लोग यहां पर देख सकते हैं। एक सेकेंड, दो स्टेटमेंट एक जैसी हो गई क्या ये, Orissa West Bengal east coast, एक सेकेंड, बी है आंसर इसका, ठीक है ना। आप लोग देख लीजिए यहाँ पर ये बे बंगाल हो गया यहाँ पर, तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं उड़ीसा के ईस्ट कोस्ट पर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। अच्छा इनकरेक्ट पूछा गया ना यहाँ पर, ठीक ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं। तो इस पर्टिकुलर आइलैंड का ये नाम याद रखना, पहले इसको व्हीलर आइलैंड बोला जाता था, आज की डेट में एपीजे अब्दुल कलाम सर के नाम से इसको जाना जाता है। तो ये बहुत ही बेसिक से डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से कोई पूछे तो आप लोगों के मन में इसको लेकर कोई कंफ्यूजन तो यार कम से कम नहीं होना चाहिए, और फिर भी कंफ्यूजन है तो उसको यहीं छोड़कर जाना, क्योंकि मेरे साथ में जुड़े रहने के बाद भी कंफ्यूजन को लेकर जाना तो फिर मेरे साथ जुड़ने का फायदा ही क्या होगा, है? <laughs> सही है ना? होने दे, कौन सी मूवी का डायलॉग है, तो एकदम करेक्ट बात बोल देती है जाने मन। <laughs> तो करेक्ट बात यही है कि एग्जैक्टली टिप द पॉइंट पर फोकस करना है आप लोगों को, एग्जाम के ओरिएंटेड चीजें पढ़नी है सारी, ठीक है। जो जो चीजें पढ़ा रहा हूँ समझ में तो आ रही है ना, ऐसा तो नहीं मतलब चल रहा है बस ऐसे ही कि यहाँ बैठे हुए हैं, मजा तो आ रहा है ना, है? मौज लो रोज लो, नहीं मिले तो खोज लो, आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है भाई साहब, ठीक है। तो इंजॉय करना सीखो, फीडबैक दे दिया करो, लाइक या डिसलाइक कर कर बता दिया करो, जो भी है पसंद है फिर ना पसंद है, अगर नहीं पसंद है तो बताना, उसको और पसंद कराएंगे, कुछ और तड़का लगाएंगे उसके अंदर में, वो थोड़ा सा मिर्च बढ़ाएंगे, थोड़ी <laughs> थोड़ा सा मसाला बढ़ाएंगे, चटपटा बनाएंगे। पढ़ लो, मजा नहीं लिया करते, पढ़ लिया करते हैं, ठीक है। पढ़कर मजे ले लेना जिंदगी के। क्या हुआ, अच्छा पानी सब पड़ा है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट आर्टिकल की ओर चलेंगे। ये भी आर्टिकल काफी इंटरेस्टिंग रहने वाला है और इस आर्टिकल में कुछ फाउंडेशन की चीजें भी मैं आप लोगों को बताऊंगा जिसको आप लोग अच्छे से एंजॉय करोगे, ठीक है। ओके चलिए आइए मजा करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल के साथ में। शानदार आर्टिकल है। कौन कौन डॉक्टर बनना चाहता था बचपन में? आप लोगों ने कभी सोचा कि मैं डॉक्टर बनूंगा? अच्छा, बचपन का सपना क्या था आप लोगों का? जैसे आप लोगों को मैंने कई बार बताया, मेरा बचपन का सपना था मैं डिफेंस में जाऊं, क्योंकि मैं डिफेंस वाले लोगों के आसपास में रह के बड़ा हूं, तो ऐसे स्टार्टिंग से ही मेरा सपना था। और खासकर जो पर्सनल सपना था वो था पायलट बनने का, ठीक है। लेकिन एक अलग बात है यहाँ पर कि स्टार्ट कहाँ से हुए, पहुंच कहाँ गए। अभी ऐसे कई सारे मैसेज आते हैं, अभी जैसे एफ कैट में बच्चों का सिलेक्शन हो गया, ठीक है। अभी कई सारे ऐसे मैसेज आते हैं कि मतलब, मतलब जहां पर पहुंचे नहीं वहां पर पहुंचा रहे हैं, ठीक है। <laughs> तो कोई नहीं, जिंदगी चलती रहनी चाहिए। तो यहाँ पर एमबीबीएस के लिए इंटर्नशिप अगर कोई करने आता है तो यहाँ पर उनको स्टाइपन दिया जाता है। स्टाइपन क्या होता है? थोड़ा पैसा प्रोवाइड करा देना आप लोगों को देखने को मिलता है। तो यहाँ पर नेशनल जो मेडिकल कमीशन है वो अच्छे से काम नहीं कर रहा है और सुप्रीम कोर्ट ने बोला है या तो सुधर जाओ नहीं तो सुधार दूंगा। क्या है पूरा मुद्दा मैं भी आप लोगों को समझाता हूं, आखिर कैसे घपलाबाजी यहाँ पर चल रही है, ठीक है। क्रिकेटर बनना चाहते थे, डॉक्टर बनना चाहते थे, मतलब मैंने कभी नहीं सोचा डॉक्टर बनने के बारे में, सच्ची कह रहा हूँ, <laughs> ठीक है ना। हाँ एग्जैक्टली, एनडे एनडीए ड्रीम था। सही है, कुछ ऐसा करो कि जिंदगी में जो सोच रहे हो उससे आगे बढ़ो, उससे पीछे नहीं रुकना है, ठीक है। अभी यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, नेशनल मेडिकल कमीशन के बारे में अगर मैं बात करूं तो फर्स्ट अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बोला गया नेशनल मेडिकल कमीशन को कि जो स्टाइपन पेड करते हो आप लोग इंटर्न्स को, जो यहाँ पर खासकर मेडिकल कॉलेज के अंदर में, वो मुझे प्रोवाइड कराओ, क्योंकि बहुत सारे ऐसे हैं जो यहाँ पर इसके अंदर में आप लोग यहाँ पर बेसिकली आते हैं और उनको आप लोग स्टाइपन नहीं दे रहे हो। यानी कि खासकर फॉरेन मेडिकल जो ग्रेजुएट्स हैं जो यहाँ पर आते हैं, ठीक है, तो उनको आप लोग डिफरेंटली ट्रीट नहीं करना चाहिए आप लोगों को। मतलब क्या है, ये बिल्कुल ऐसे ही है, मान लीजिए कोई इंसान है वो आज की डेट में अमेरिका से हमारे देश के अंदर में आता है और वो किसी रिक्शे वाले से मिलता है, रिक्शे वाला उसको नॉर्मल इंसान से वही पैसे लेगा, रिक्शे वाला मान लीजिए वहां पे पचास रुपए, तो वो अंग्रेज को देखकर उससे पांच सौ रुपए मांगेगा, ठीक है।
तो यहाँ पर क्या मान लिया, इसका मतलब ये मान लिया कि इतने तो ये दे देगा, डॉलर में कमा रहा है, क्या बिगड़ रहा है इसका। <laughs> तो ये सिचुएशन आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो उसी के बारे में मैं आप लोगों से यहाँ पर बात कर रहा हूँ कि हमारे देश के अंदर में ये बात ओनली रिक्शे वाले की नहीं है, ये बात इवन नेशनल मेडिकल कमीशन भी कर रहे हैं। वो क्या कर रहे हैं कि यहाँ पर जो फॉरेन स्टूडेंट है, जिनको जो यहाँ पर इंटर्नशिप के लिए आ रहे हैं, जिनको स्टाइपन देना है, उनको स्टाइपन प्रोवाइड नहीं करा पा रहे हैं। तो ये हरकतें करता हुआ नजर आता है। क्या हम लोग डिफरेंटली ट्रीट कर सकते हैं? <clears throat> इसके बारे में आप लोग ही क्या रहे हैं, तो आप लोगों को मैं समझाता हूँ। यहाँ पर अगर ध्यान से आप लोग समझोगे तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा डीप में लेकर जाने वाला हूँ। डीप मतलब गहराई, यानी कि समुद्र के गोते लगवाने वाला हूँ। यहाँ पर शानदार चीज क्या है, फंडामेंटल राइट के बारे में बात की जा रही है। कौन कौन से फंडामेंटल राइट जो हैं वो भारत के लोगों के लिए भी हैं और बाहर के लोगों के लिए भी हैं। बस पड़ोसी देशों को छोड़ दो एक आधे को, जिनका नाम आप लोग बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में, <laughs> यानी कि जो कि हरामीपंथी करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आर्टिकल आप लोगों को पता है फंडामेंटल राइट, जिनको हिंदी में हम लोग मूल या फिर मौलिक अधिकार बोलते हैं, तो इनको दोस्तों पार्ट थर्ड के अंदर में रखा गया है। पार्ट थर्ड के अंदर में आर्टिकल 12 से लेके आर्टिकल 35 तक आप लोगों को फंडामेंटल राइट देखने को मिलते हैं। इसमें मिलीजुली सरकार चलती है। मिलीजुली मतलब कुछ फंडामेंटल राइट तो ऐसे हैं जो बस हमारे लिए हैं, यानी कि हम लोगों को स्पेशल ट्रीटमेंट दिया गया हमारे संविधान के द्वारा, और कुछ फंडामेंटल ऐसे राइट हैं जो हमारे लिए भी हैं और फॉरेनर अगर कोई आता है बाहर का इंसान, उसके लिए भी हम लोग देते हैं। तो यहाँ पर आर्टिकल 14 इक्वालिटी बिफोर लॉ के बारे में बात करता है और equal protection of the law के बारे में बात करता है। तो ये दोनों के लिए है, क्योंकि अगर कोई इंसान बाहर से आ रहा है हमारे देश के अंदर में आकर कुछ हरकतें कर रहा है, तो यहाँ पर उसको भी सेम ट्रीटमेंट मिलना चाहिए, यहाँ पर अब प्रोटेक्शन भी मिलना चाहिए, ऐसे नहीं कोई उसको मारकर भाग जाए, ठीक है। तो ये सिचुएशन आप लोग समझ सकते हैं। इसी के साथ में आर्टिकल 20, आर्टिकल 21, अभी एक क्वेश्चन बना, इसको याद रख लेना, स्टार लगा लेना। फंडामेंटल राइट की कैटेगरी में यहाँ पर बात करें तो एलिमेंट्री एजुकेशन के बारे में बात की जाती है, ठीक है। तो 6 से लेके 14 साल के बच्चों को यहाँ पर ये एजुकेशन प्रोवाइड कराई जाती है और ये फॉरेनर को भी हम लोग दे सकते हैं, ये आप लोग याद रखना। अपने रिलीजन को फॉलो कर सकते हैं वो आर्टिकल 25, आर्टिकल 26, 27, 28, यानी कि 25 से लेके 28 तक का जो भी आप लोगों के रिलीजन है वो अपने रिलीजन को फॉलो कर सकता है, हम लोग उसको रोकेंगे नहीं। एक इंटरेस्टिंग बात मैं बता दूं, हमारे देश ने कभी भी, ये मुझे पर्सनली अपनी कल्चर पर गर्व होता है और अंदर से फीलिंग आती है, इतने बड़े-बड़े हमारे देश में कल्चरल लीडर हुए, जैसे स्वामी विवेकानंद जी का नाम ले लो आप लोग। स्वामी विवेकानंद जी ने फॉरेन तक जा जाकर यहाँ पर लोगों को जो है वो टीच किया, यानी कि उनको एजुकेशन दी। और यहाँ पर कभी भी पर हम लोगों ने ये नहीं बोला कि तुम हमारे रिलीजन में, हमारे धर्म में कन्वर्ट हो जाओ, क्योंकि उनकी जो टीचिंग थी वो कभी रिलीजन से रिलेटेड थी ही नहीं। उनकी टीचिंग जो थी वो थी वर्क से रिलेटेड, अपनी ड्यूटी से रिलेटेड, अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी से रिलेटेड, अपने काम से रिलेटेड। वो हमेशा ये मानते थे कि अपने काम में इतना डूब जाओ कि आप लोगों के शरीर का कण कण जो है वो अंदर से निकलकर बोले कि ये काम मुझे करना है। तो स्वामी विवेकानंद जी जो है उस लेवल पर काम करते थे। पर लेकिन मैक्सिमम लोग कैसे करते हैं, जैसे अंग्रेजों के टाइम पर आप लोग देखो, वो चाहते थे कि हम लोग जो है अपना रिलीजन कन्वर्ट कर लें, तो वहां से ऐसी चीजें देखने को मिलेगी। हमारे संविधान निर्माताओं ने इतने शानदार तरीके से संविधान तैयार किया कि हम लोगों ने उनमें भी डिफरेंस नहीं किया, उनको भी बोल दिया कि तुम चाहो तो अपने रिलीजन को प्रोपोगेट कर सकते हो, वरना हम लोग बोल देते कि ये जो फंडामेंटल राइट है ये ओनली हमारे लिए है, इनको कोई और यूज नहीं करेगा। तो इतना बड़प्पन आप लोगों को देखने को मिलेगा हमारे देश का। डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं यहाँ पर इससे, और इससे तो बनते ही हैं कई बार कि फंडामेंटल राइट अवेलेबल है ओनली टू द सिटीजन, यानी कि भारतीय नागरिकों को टोटल मिलाकर पाँच फंडामेंटल राइट ऐसे हैं जो हम ही हमारे लिए हैं, यानी कि ये दूसरों के लिए नहीं है। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो आर्टिकल मुझे लगता है पर्सनली वो है उन्नीसवां आर्टिकल, क्योंकि उन्नीसवां आर्टिकल आप लोगों को ये अधिकार देता है, किसी बाहर के इंसान को ये अधिकार हम लोग नहीं दे सकते, क्योंकि अगर ऐसा देंगे तो खलबली मच जाएगी देश के अंदर में। जैसे कि आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं freedom of speech and expression, कोई भी अगर हमारे देश के अंदर में आकर कुछ भी हरकतें करेगा उसको अधिकार थोड़ी ना दे सकते हैं। उसने सरकार को कुछ बोलना स्टार्ट कर दिया, हमारे देश की कल्चर को, रिलीजन को गाली देना स्टार्ट कर दी, तो उसको कंट्रोल करना हमारी धर्म है, हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी है। असेंबली पीसफुल कहीं पर कर सकते हैं विदाउट हथियार, उनको अगर दे दो तो वो भी यहाँ पर आकर प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर देंगे। हमारा देश, हम प्रोटेस्ट करेंगे, तुमको प्रोटेस्ट करने का अधिकार देंगे। आप लोगों को बताया था मैंने एसोसिएशन बनाना, यूनियन बनाना, यानी कि कोऑपरेटिव्स बनाना, ये यहाँ पर वो नहीं कर सकते हैं। इसी के साथ में फ्रीली मूव कर सकते हैं थ्रू आउट द टेरिटरी। नहीं भाई, उनको बताना पड़ेगा कहां पर हैं, बाकायदा हमारे सरकार को बताना पड़ेगा उनको कहां पर जाकर क्या करने वाले हैं, ये समझाना पड़ेगा। कहीं पर भी जाकर रह सकते हैं, ऐसे थोड़ी ना तुम कहीं पर भी जाकर रहोगे। ये क्यों डाले गए, क्यों रोका गया इनको? कल को पाकिस्तान जो है यहीं पर आकर बस जाएगा, कुछ भी बोलेगा आकर यहाँ पर, ठीक है। ये हरकतें आप लोगों को देखने को मिल सकती है, इसीलिए इस चीज को रोका गया। और यहाँ पर कहीं ना कहीं हमारे लिए तो है यार, हम कहीं भी जाकर रह सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं, व्यापार कर सकते हैं अपने देश के अंदर में। अगर ये चीज बाहर वालों को दे देते तो क्या होता, आप लोग समझ सकते हो। तो ये सब चीजें आप लोग यहाँ पर समझ सकते हो। कहीं ना कहीं बोलने वाली बात यहाँ पर ये कि अपने घर वालों के बारे में पहले सोचेंगे, तुम्हारे बारे में सोचेंगे। तो पांच है, डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हैं रिलीजन के नाम पर, कास्ट के नाम पर, प्लेस ऑफ बर्थ के नाम पर। इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलती है आप लोग को जब जॉब आप लोग अप्लाई करते हो गवर्नमेंट जॉब के लिए, तो आप लोगों को पता है इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलती है। अब बोलोगे सर क्या फालतू की बात कर रहे हो वीर भाई, ऐसा थोड़ी ना होता है यार, रिजर्वेशन भी तो देखने को मिलता है, तुम रिजर्वेशन भूल गए क्या? रिजर्वेशन नहीं बोला हूं, वो स्पेशल प्रोविजन है। अगर रिजर्वेशन को हटा दो तो आप लोगों को डिफरेंस देखने को मिलेगा, वो तो इसलिए दिया गया ताकि सपोर्ट मिल सके, वो एक अलग फंडा है। पर लेकिन वैसे अगर देखोगे आप लोग यहाँ पर सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी है, इसमें कोई भेदभाव नहीं होगा कि अगर कोई जनरल कैटेगरी में आता है तो उसमें से ही बोले ये वाला जनरल है इसको दे दो पोस्ट, इसको मत दो, वो आप लोग की मेहनत के ऊपर में डिपेंड करेगा आगे, ठीक है, ऐसा आप लोग समझ सकते हो। और इसी के साथ में माइनॉरिटी के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जाता है। हमारे देश के अंदर में लैंग्वेज, स्क्रिप्ट, कल्चर हमारी खत्म ना हो जाए, उसके ऊपर भी हम लोग फोकस देते हैं। तो राइट ऑफ द माइनॉरिटीज, उनके लिए एजुकेशनल सपोर्ट के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो ये पांच ऐसे आर्टिकल है जिसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। तो कहीं ना कहीं आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं कि एक तरीके से ये फॉरेन के लिए भी हम लोग यहाँ पर काम करते हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें मैंने आप लोगों को समझा दी कि किस तरीके से हम लोग एजुकेशन के बारे में जब बात कर रहा हूं यहाँ पर, तो एजुकेशन उनको भी प्रोवाइड हम लोग करा सकते हैं, तो ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ऐसे डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते, नेशनल मेडिकल कमीशन को ये बात बोली गई। अब एक इंटरेस्टिंग बात मैं बताऊंगा, कमीशन और काउंसिल में क्या डिफरेंस होता है। पहले नेशनल मेडिकल काउंसिल हुआ करती थी, 2019 में एक कानून लेकर आए नेशनल मेडिकल यानी कि मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया को चेंज कर कर नेशनल मेडिकल कमीशन बना दिया। तो कमीशन को मैं इसलिए कमीशन कन्वर्ट कर दिया काउंसिल को, काउंसिल को कमीशन में बना दिया, ये बोल सकते हो। आखिर मतलब क्या है इसका? इसका मतलब ये कि पहले हमारे देश के अंदर में काउंसिल थी, काउंसिल का मतलब होता है एक इलेक्टेड बॉडी, यानी कि उसमें इलेक्टेड लोग दिखा करते थे। उदाहरण के तौर पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ले लो आप लोग यहाँ पर, उसके अंदर में इलेक्टेड लोग रहते हैं। इलेक्टेड लोगों का फायदा क्या है, वो इंडिपेंडेंट रहते हैं, वो किसी के नीचे दबकर काम नहीं करेंगे। कमीशन क्या है, सारे के सारे सरकार के द्वारा यानी कि गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाएंगे। यानी कि पहले मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया हुआ करती थी, वो एक इंडिपेंडेंट बॉडी थी। अब कमीशन बन गया तो अब सरकार के हिसाब से काम होगा, सरकार ने अपने कंट्रोल में चीजें ले ली, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। मेडिकल एजुकेशन और मेडिकल प्रोफेशनल कंट्री में आप लोगों को देखने को मिलते हैं, तो उसको रेगुलेट करती है मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया, जिसको आज के डेट में मेडिकल कमीशन ऑफ इंडिया बोलते हैं या नेशनल मेडिकल कमीशन आप लोग बोल सकते हैं। किस तरीके से मेडिकल क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, किस तरीके से स्कूल को ग्रांट मिलना चाहिए, ये आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। यही डिसाइड करते हैं और हेडक्वार्टर ये अपना दिल्ली में बनाए बैठे हैं। 33 मेंबर हैं इंक्लूडिंग चेयरपर्सन, इसमें मेडिकल प्रोफेशनल होते हैं, 10 एक्स ऑफिशियो मेंबर होते हैं। एक्स ऑफिशियो मेंबर क्या होते हैं, वो होते हैं कि उनको इस पर्टिकुलर पोस्ट पर इसलिए नहीं लाया गया क्योंकि यहां पर लेकर आना है, वो ऑलरेडी किसी पोस्ट पर हैं, यहां पर तो बस उनको एक साइड का काम दे दिया गया है। उदाहरण के तौर पर मैं आप लोगों को हमेशा बताता हूं, जैसे कि आज की डेट में अगर शादी, आज की डेट में आप लोगों की जॉब लग गई है तो शादी जो है वो एक्स ऑफिशियो प्रॉफिट है, यानी कि शादी इसलिए हो गई कि आप लोगों के पास में जॉब है, यानी कि ये नहीं है कि आप लोगों की शादी हो रही है इसलिए आप लोगों की जॉब लग गई, इसका उल्टा पॉसिबल नहीं है कि शादी हो रही है चलो जॉब तो लगी जाएगी, नहीं, जॉब लग गई है इसीलिए शादी हो रही है। और ये भी लड़कों के ऊपर ही इंप्लीमेंट होती है, लड़कियों के ऊपर नहीं। लड़कियों को तो जॉब लगे चाहे ना लगे, पहले शादी कर लो बस तुम। तो ऐसे आप लोग यहाँ पर समझ सकते हो। तो बहुत ही बेसिक सी चीजें हैं जो आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। तो कोई भी डाउट इसके लेकर आप लोगों के मन में नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो कमीशन और काउंसिल में अब कोई डिफरेंस हो तो आप लोग बताइएगा, ये बिल्कुल आप लोगों के माइंड में क्लियर होना चाहिए, ठीक है। काम क्या करते हैं, जैसे अंडर ग्रेजुएट मेडिकल एजुकेशन, ये इसके अंदर में ऑटोनोमस बोर्ड है जो अलग अलग काम करते हैं। Post graduate medical education board medical assessment rating देते हैं, एथिक्स और मेडिकल रेटिंग। सोच के देखो एथिकल जो चीजों का क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है, क्योंकि अगर एक डॉक्टर भी एथिकल नहीं होगा तो भाई साहब उससे भ्रष्टाचारी जो लोग कोई नहीं होगा, क्योंकि डॉक्टर को आज की डेट में क्या हमेशा लोग जो है भगवान मानते हैं, ठीक है, वो जान को बचाने का काम करते हैं। तो मेडिकल एडवाइजरी काउंसिल भी है, ये भी हेल्प करते हैं, यहाँ पर नजर आते हैं, और फंक्शन वही है कि कैसे मेडिकल एजुकेशन का स्टैंडर्ड हम लोग यहाँ पर बनाकर रख सकते हैं, ये चीज आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। लड़का और लड़की का डिफरेंस ना वो बड़ा ही जेन्युइन सा है सोसाइटी के अंदर में, ठीक है। तो एक तरीके से उड़ते हुए पंखों को कुतरने का काम करती है सोसाइटी की कभी ये आगे ना निकल जाए, तो ये नॉर्मल चीज है। नेशनल मेडिकल कमीशन जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, या फिर एक इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन है। कौन सा आंसर सही है? ए बी सी एफ डी। बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन है, अगर चीजों को अंडरस्टैंड करते हो तो क्वेश्चन का आंसर देकर निकल जाओगे, अगर अंडरस्टैंड नहीं करते हो तो यही चीजें आप लोगों को भारी लगेगी। तो याद रखना मैंने क्या बताया, एक पर्टिकुलर बिल लेकर लाए गए, एक्ट पास किया गया, तब यहां पर जब यहाँ पर काउंसिल को कमीशन में कन्वर्ट किया गया, जब बिल लेकर आते हैं, एक्ट लेकर आते हैं, तो क्या बन जाता है वो स्टैट्यूटरी, यानी कि ये यहाँ पर कैसी बन गई, ये यहाँ पर एक तरीके से वैधानिक बॉडी बन गई, यानी कि एक तरीके से विधायिका, यानी कि कानून पास कर कर उसको बनाया गया और उसको स्टैट्यूटरी बॉडी हम लोग बोलते हैं। तो कॉमन सेंस इज कॉमन, अगर आप लोग सीरियसली लेकर चलोगे, पर लेकिन अगर उसको इग्नोर करोगे तो नॉट सो कॉमन, ठीक है। कोई डाउट है क्या बताइए, यहाँ तक कोई भी डाउट है तो बताइए। ये आर्टिकल हमारा यहाँ पर समाप्त होता है। अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे अगले आर्टिकल के बारे में। दोस्तों एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। उसने रिसेंटली अभी बात की यहाँ पर एस ए आर ए एच और बोला गया कि your A I health companion, यानी कि आप लोगों को हेल्थ के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा सहारा, मतलब एक तरीके से बोल सकते हो आप लोगों को सहारा देगा ये, ठीक है। तो ये है ए आई हेल्थ असिस्टेंस और जिसको वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया। तो पहले तो अगर नाम ही आप लोगों को डायरेक्टली दे दे कि यार क्या है, किसने लॉन्च किया, ये डायरेक्टली छोटे-छोटे से क्वेश्चन आप लोगों के बनते हैं। इसकी फुल फॉर्म आप लोगों से पूछ लेंगे कि भाई फुल फॉर्म बता दे अगर कोई हो तो। अक्सर आप लोगों से ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप लोगों को याद रखना है इसका पूरा नाम क्या है, smart AI resource assistance for health, यानी कि इसका नाम भी आप लोगों को पूछा जा सकता है directly, smart AI resource assistant for health. तो आप लोगों को हेल्प प्रोवाइड कराएगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल कर कर ये आप लोगों को सपोर्ट प्रोवाइड कराएगा और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के ऊपर में काम करने वाला ये एक सिस्टम आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसलिए यूज किया जा रहा है ताकि लोगों को उनके राइट जो है हेल्थ से रिलेटेड वो उनको समझाया जा सके। एक छोटी सी बात मैं आप लोगों को बता दूं, हमारे संविधान के अंदर में फंडामेंटल राइट जो है पार्ट थर्ड के अंदर में आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 35 तक का, दोस्तों उसमें आर्टिकल 21 जो है वो राइट टू हेल्थ के बारे में भी आप लोगों के लिए बातें करते हैं। इसलिए मैंने आप लोगों को बताया जब नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के बारे में हम लोग बात करते हैं, जिसको एनजीटी बोलते हैं, वो इन्वायरमेंट के बारे में ध्यान रखता है, तो इसीलिए यहाँ पर बात की थी कि राइट टू हेल्थ भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, क्योंकि इन्वायरमेंट अच्छा रहेगा तभी आप लोगों की हेल्थ अच्छी रहेगी। छोटा सा क्वेश्चन इंटरव्यू में यहाँ तक पूछ लिया गया कि सड़क पर अगर आप लोग अपनी बाइक लेकर जाते हो, उस बाइक से अगर पोल्यूशन फैल रहा है और उस पोल्यूशन को ध्यान में रखते हुए अगर एक ट्रैफिक हवलदार आप लोगों का चालान कर देता है तो वो उसको अधिकार किस आर्टिकल में दिया गया कॉन्स्टिट्यूशन के, तो ये आप लोग देखो। ऐसे आप लोगों से एप्लीकेशन पूछे जाते हैं आज की डेट में कि बता दो कि किसकी वजह से चीजें देखने को मिली। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन आप लोगों के सामने निकल कर आता है, तो इसलिए इसके बारे में डाउट कतई नहीं रखना। समझ में आ गया मैंने क्या बोला? तो यानी कि अगर आप लोग ट्रैफिक, अगर एक तरीके से पोल्यूशन आप लोग फैला रहे हो, तो यानी कि आप लोग यहाँ पर आर्टिकल 21 का हनन कर रहे हो और ट्रैफिक पुलिस वाले को यह अधिकार जो है हमारा संविधान आर्टिकल 21 देता है कि वो आप लोग का चालान कट कर सकता है, ठीक है। तो ये चीजें समझना। तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल कब बनाया गया था? तो याद रखना 2010 में बनाया गया था। हमारा देश दुनिया में तीसरे नंबर का देश था और नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल जो है वो नेचुरल जस्टिस के कॉन्सेप्ट पर काम करता है। और जो भी ये बातें अब तक मैंने बोली हैं वो ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है एग्जाम के अंदर में, इसलिए इनको याद रखिएगा, ठीक है।
अच्छी बात क्या है यहाँ पर, ये जो सारा है ये यहाँ पर आठ लैंग्वेज में काम करता है हेल्थ के टॉपिक को लेकर। ये जैसे कैंसर और हार्ट इशू, जो हार्ट डिजीज यानी कि दिल की बीमारी जैसी, लोगों की हैबिट या फिर मेंटल हेल्थ जैसे जो मेजर इश्यूज हैं सोसाइटी में, उनके ऊपर भी ये बात करता हुआ नजर आता है। ये चीजें आप लोग समझ सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पर काम क्यों कर रहे हैं। अच्छा, वर्ल्ड हेल्थ डे किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है आप लोगों को ये बताना है, क्योंकि आप लोगों को पता है दोस्तों, मैंने आप लोगों को पढ़ा भी रखा है कि ऑलरेडी जब आप लोग यहाँ पर बात करेंगे तो आप लोगों के सामने देखने को मिलेगा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। तो ऑलरेडी गोल नंबर थर्ड जो है वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है, गोल नंबर थर्ड, वो हेल्थ के बारे में आप लोगों से बात करते हैं। तो अगर हेल्थ अच्छी है तो वेल्थ अच्छी मिलती रहेगी, तो हेल्थ इज वेल्थ आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन भी बन सकता है क्या? जी हाँ, डायरेक्टली पूछ लेंगे किसने लॉन्च किया बता दो। देखो अगर फुल फॉर्म मैं इसलिए कह रहा हूं, अगर फुल फॉर्म नहीं पता होगी तो मैं गारंटी देता हूं लिखकर कि आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाओगे। तो दोस्तों इसीलिए जरूरी है कि चीजों को ढंग से पढ़ो, ऊपर ऊपर से मत पढ़ो, चीजों को समझकर पढ़ो, तो आप लोग अच्छा आंसर भी दे पाओगे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में भी, और अच्छा आंसर भी लिख पाओगे आप लोग। ये चीजें मैं आप लोगों को समझाना चाह रहा हूँ। तो दोनों तरीके से अगर चीजों को आप लोग को अंडरस्टैंड करना है तो ये बेसिक चीजें आप लोगों को समझनी पड़ेगी। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यू एच ओ के द्वारा पब्लिश किया गया ये सिस्टम है। अब एक छोटा सा क्वेश्चन मैं और पूछना चाहूंगा जो आप लोगों को बताना है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में कि यहाँ पर इसका हेडक्वार्टर कहां पर है, एक तो ये बताना है, और इसके द्वारा कोई भी एक रिपोर्ट बताना जो रिपोर्ट पब्लिश की गई है। इतना तो हक बनता है ना, है कि नहीं यार? कई बार पढ़ा चुका हूं, इतना तो हक देता हूं ना मुझे, <laughs> बता देना यार, मेरा दिल खुश हो जाएगा। होने कहते हैं एक मास्टर का दिल खुश हो जाएगा। <laughs> कुछ भी यार, एक मतलब बताना जरूर, ठीक है, क्योंकि बहुत बार आप लोगों को पढ़ा चुका हूं। रिपोर्ट से डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोग ये बनते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। ये इंटरेस्टिंग आर्टिकल आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा और ये आज के न्यूज़पेपर में आप लोगों को फ्रंट पेज पर ये आर्टिकल नजर आएगा। यहाँ पर जो बात की जा रही है वो किसके बारे में बात की जा रही है समझ लेते हैं। अभी हमारे देश के अंदर में सबसे ऊपर जो डिसीजन मेकिंग बॉडी है वो है सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट जो है वो यहाँ पर अपने कंट्रोल में रखता है हाई कोर्ट को, और हाई कोर्ट जो है अपने कंट्रोल में रखता है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को। आप लोगों को ये बता दूं, अगर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर में किसी इंसान को फांसी की सजा दी जा रही है तो भाई साहब हाई कोर्ट जो है वो उसको यहाँ पर वेरीफाई करता है, उसी के बाद में उसको फांसी की सजा को आगे कंटिन्यू किया जा सकता है। मतलब कहने का यहाँ पर यह हो गया कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को इसीलिए सबऑर्डिनेट कोर्ट बोला जाता है क्योंकि वेरिफिकेशन हाई कोर्ट के द्वारा दिया जाता है। भले ही जिसको फांसी दी गई है वो हाई कोर्ट में जाए या फिर हाई कोर्ट में ना जाए, पर लेकिन यहाँ पर हाई कोर्ट उसको वेरीफाई करेगा ही करेगा, इसीलिए इनको सबऑर्डिनेट कोर्ट बोलते हैं। पर लेकिन अगर हाई कोर्ट ने किसी को फांसी की सजा दे दी तो सुप्रीम कोर्ट उसको वेरीफाई नहीं करेगा। अगर कोई अपना केस ही लेकर पहुंच गया सुप्रीम कोर्ट में तो अलग बात है, सुप्रीम कोर्ट को सुनना पड़ेगा, पर वैसे नहीं देखने को मिलेगा आप लोगों को, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। पर लेकिन कई सारे मुद्दे ऐसे होते हैं यहाँ पर, जैसे अगर हाई कोर्ट ने किसी ने कोई डिसीजन दिया और सोसाइटी में लार्ज स्केल पर वो इंपैक्ट डालने वाला है, तो कई सारे हाई कोर्ट के अंदर में अगर कोई केस चल रहा है तो सुप्रीम कोर्ट उस केस को अपने पास में बुला लेता है कि तुम्हारे बस की नहीं है, हम देख लेते हैं इनको। तो यहाँ पर कई सारे ऐसे केसेस भी आप लोग को टाइम टू टाइम देखने को मिलते रहते हैं। अभी बात करूं अगर मैं यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के ऑर्डर को स्टक डाउन कर दिया, जो रेगुलेट कर रहा था मदरसा को लेकर। मतलब कौन से हाई कोर्ट के ऑर्डर को स्टक डाउन कर दिया? तो यह है इलाहाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर को स्टक डाउन कर दिया। क्या है पूरा मुद्दा मैं आप लोगों को यहाँ पर समझाता हूँ। आप लोगों को मैंने आर्टिकल पढ़ाया भी था कुछ दिनों पहले। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने क्या किया, 20 साल पुराना उत्तर प्रदेश के अंदर में जो मदरसा एजुकेशन को रेगुलेट करने वाला कानून था उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल बता दिया। ये बोलकर अनकॉन्स्टिट्यूशनल बता दिया जो मदरसा के अंदर में एजुकेशन दी जाती है कि भाई साहब ये जो है सेक्युलरिज्म के खिलाफ है और दूसरा ये संविधान इनके कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से नहीं है। तो इसको लेकर यहाँ पर उन्होंने ये काम किया, जबकि सरकार भी यहाँ पर इसके अपोज में थी। यहाँ पर सरकार ये बोले थे कि मदरसा को आप लोग इस तरीके से एक तरीके से नल एंड वॉइड नहीं कर सकते, तो सरकार भी यहाँ पर इसके खिलाफ में थी। तो पर लेकिन क्या किया उन्होंने, इसको यहाँ पर एक तरीके से नल एंड वॉइड करार दे दिया। और इसमें कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हैं सबसे बड़ा मुद्दा क्या निकल कर आता है, मदरसा के अंदर में जो एजुकेशन दी जाती है या फिर गाँव के अंदर में जो छोटे छोटे इंस्टीट्यूशन है वहां पर जो एजुकेशन दी जाती है वो बच्चे को इतना डेवलप नहीं कर पाती है आज की डेट में कि वो बच्चा चल के आगे चलकर कोई अच्छे कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सके। ये चीजें आप लोगों ने देखा होगा, अक्सर वो बच्चे पिछड़ जाते हैं, उनका एजुकेशन सही से नहीं चल पाता है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, हाई कोर्ट को यहाँ पर ये बेसिकली एक तरीके से टेम्परेरी तौर पर अभी रोक दिया गया है। यहाँ पर इनिशियली हाई कोर्ट की जो रूलिंग थी, ठीक है, एक तरीके से आप लोग समझ सकते हैं वो एक अलग लेवल पर थी। तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश के जो आर्ग्यूमेंट है यहाँ पर वो एक अलग लेवल पर आप लोगों को देखने को मिल रहा है सरकार का। पर पूरा मुद्दा मैं आप लोगों को समझाता हूँ। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यहाँ पर डिसीजन दिया था कि ऐसा कुछ करते हैं, अभी अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोला उन्होंने और इसके साथ में डिसीजन यहाँ पर दे दिया अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार देकर। अभी मुद्दा क्या है, मुद्दा यहाँ पर यह कि यहाँ पर जब किसी पर्टिकुलर बच्चे को यहाँ पर एजुकेशन दी जा रही है, ठीक है, तो आप लोग छह से लेकर चौदह साल के बच्चों का एजुकेशन जब देते हो तो उसको अपने हिसाब से लेकर आप लोग नहीं चल सकते। तो यहाँ पर बोला गया कि आर्टिकल 21 जो है वो फंडामेंटल राइट के हिसाब से काम करता है, सबको एजुकेशन प्रोवाइड कराना है, किसी को छोड़ोगे नहीं, तो इसलिए फंडामेंटल राइट का हनन कर रहे हैं। यहाँ पर नंबर ऑफ मदरसा जो स्टूडेंट है उत्तर प्रदेश के अंदर में ये रिकॉग्नाइज किया जाता है सोलह हजार पांच सौ तेरह, ठीक है, और अनरिकॉग्नाइज है आठ हजार चार सौ उनचास के करीब। तो 25 लाख के करीब स्टूडेंट जो है इन मदरसा के अंदर में आज की डेट में पढ़ रहे हैं। तो अंदाजा लगाओ कितना बड़ा ये इंपैक्ट डाल रहा है। तो इसलिए राइट टू एजुकेशन के तहत में बोला गया ये सही से काम नहीं कर रहे हैं, तो इसके चलते इसको स्टक डाउन हम लोगों को कर देना चाहिए। आर्ग्यूमेंट, कई सारे लोग यहाँ पर आर्ग्यूमेंट कर रहे थे, काउंटर आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं, जैसे कि स्टेट गवर्नमेंट ने बोला रिलीजियस एजुकेशन है और संविधान रिलीजियस एजुकेशन को सपोर्ट करता है। जैसा मैंने बोला आर्टिकल 25 से लेके आर्टिकल 26, 27, 28, चार आर्टिकल आप लोगों को देखने को मिलते हैं, वो इसको बाकायदा सपोर्ट करते हैं। लॉयर जो थे मदरा, जो लॉयर थे मदरसा के, उन्होंने आर्ग्यू किया कि यहाँ पर एक तरीके से कहीं ना कहीं इस तरीके से नहीं किया जा सकता काम, ये गलत है, जैसी सिचुएशन ऐसी बनी रहने दो। मदरसा के द्वारा भी यहाँ पर क्या किया गया, चेयरमैन थे जो, उन्होंने भी यहाँ पर इसको कंसर्न दिखाया कि हम लोग यहाँ पर प्रमोट कर रहे हैं अरबिक, फारसी और संस्कृत को, ये इस तरीके से लोकल एजुकेशन को प्रमोट करना क्या गलत है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यहाँ पर इसको साइड में रख दिया, अब सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर में स्टे लगा दिया गया है, तो इसकी वजह से यहाँ पर ये न्यूज में आ गया है। तो इंपॉर्टेंट मुद्दा क्या बन जाता है यहाँ पर, यहाँ पर बात की जा रही है रिलीजियस एजुकेशन के बारे में। तो ये चारों के चारों आर्टिकल आप लोगों के अब उंगलियों पर हो जाने चाहिए। देखो फाउंडेशन तैयार करना इसी को कहते हैं, और जो ये चीजें मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं ना, आप लोगों को बता दूं बहुत ही अच्छे अच्छे से एग्जाम्पल देकर आप लोगों को पॉलिटी के अंदर में एनसीईआरटी के अंदर में आप लोगों को ये चीजें पढ़ाई जाती हैं। अगर ये चीजें आप लोगों को एनसीईआरटी एक बार को फाउंडेशन आप लोग तैयार कर लोगे ना, तो ये चीजें आप लोगों को कभी फिर डाउट में नहीं आएगी, क्योंकि वहां पर बाकायदा समझाया गया है छोटी छोटी सी कहानियों के तौर पर। एनसीईआरटी की बेस्ट खासियत मुझे ये देखने को मिलती है कि कहानियां बता बताकर वहां पर समझाया जाता है, तो फाउंडेशन तैयार करने में आप लोगों को हेल्प मिलेगी। तो इसलिए उनको जरूर आप लोग गो थ्रू होना अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी आप लोगों को करनी है एक बार, ठीक है। फ्रीडम के बारे में बात करें तो आप लोग अपने रिलीजन को लेकर आगे चल सकते हो, अपने रिलीजन को मैनेज कर सकते हो। Even freedom to pay the tax for the promotion of religion, ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, इतना भी अधिकार यहाँ पर दे रखा है। और इसी के साथ में कोई भी आप लोग जो एक तरीके से वर्शिप वगैरह वो तो सारी चीजें आप लोग कर ही सकते हो, कोई रोकने वाला आप लोगों को यहाँ पर नहीं रहेगा। तो ये बेसिक चीजें मैं आप लोगों को यहाँ पर बताता हुआ चल रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर रिलीजन के बारे में अगर कुछ भी आए कल को लिखने के लिए तो ये बेसिक फाउंडेशन है आप लोगों के सामने। मैं आशा करता हूं कि आप लोगों के माइंड में इसको लेकर कोई भी डाउट नहीं होगा। अगर कोई डाउट है तो बताना, उसको दूर किया जाएगा। इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, कंफ्यूजन नहीं रखना है, ठीक है। आगे चलते हैं। देखो आज की डेट में हमारे देश के अंदर में इलेक्शन का माहौल बना हुआ है, ठीक है। तो नहीं कहते इलेक्शन में ही हो गई है हमारी जो बेसिकली कंट्री आज की डेट में। हर एक पॉलिटिकल पार्टी अपना मैनिफेस्टो लेकर आती है। मैनिफेस्टो का मतलब क्या है? ये वो प्लानिंग है जो आप लोग अपने किसी भी एग्जाम की तैयारी करने से पहले बनाते हो ना, अपना पूरा प्लान कि ऐसे ऐसे हम लोग आने वाले एक से डेढ़ साल में अपने एग्जाम की तैयारी करेंगे। पहले पीवाईक्यूज देखेंगे, सिलेबस देखेंगे, एनसीईआरटी से अपना फाउंडेशन तैयार करेंगे, फिर आगे चलकर आंसर राइटिंग वगैरह और, और डिटेल में चीजें करेंगे। तो वो वाली चीजें आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। इसी के तरीके से यहाँ पर जो प्रेजेंट जो यहाँ पर अभी आज की डेट में अपोजिशन है, उन्होंने 25 गारंटी की बात की गई कि 25 गारंटी हम लोग देने वाले हैं। तो ये गारंटी आप लोग लिख लेना कि कल को अगर ये पावर में आएंगे तो क्या ये गारंटी देने वाले हैं। इसमें राइट टू अप्रेंटिस दिया जा रहा है कि डिप्लोमा होल्डर को उनको सपोर्ट प्रोवाइड कराया जाएगा। मिनिमम वेज सपोर्ट की बात की जा रही है। 30 लाख जो गवर्नमेंट जॉब अभी खाली पड़ी हुई है उनको भरने की बात की जा रही है। 50% की कैप को रिमूव किया जाएगा एससी एसटी ओबीसी वाली कैटेगरी में। National wide caste census conduct कराया जाएगा, ये पता चलेगी कौन सी कास्ट कितनी है। 50% रिजर्वेशन अंडर गवर्नमेंट जॉब महिलाओं के लिए देने की बात की जा रही है। ये पर्सनली मुझे खतरनाक लगा। सोच के देखो, हमारे देश के अंदर में जो पॉपुलेशन है वो 50-50 है आज की डेट में, ठीक है। तो बोला यह जा रहा है अगर 50-50 है तो क्यों ना हम लोग महिलाओं को 50% रिजर्वेशन दे। तो फिर जब देखो मुझे सुन के थोड़ी सी वो भी लगी यहाँ पर, अगर आप रियलिटी में लड़कियों को 50% रिजर्वेशन देना चाहते हैं तो ये बहुत ही अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है, उनको 50% रिजर्वेशन दो, लड़कियों को जॉब मिलना स्टार्ट होगी। पर आप लोग आखिर क्यों जॉब में ही ये बात कर रहे हो? आप लोग जो 33% रिजर्वेशन महिलाओं को दे रहे हो पार्लियामेंट के अंदर में, वहां पे भी तो 50 करो उसको, क्योंकि वहां पे भी तो 50 होना चाहिए तभी तो मजा आएगा। मतलब एजुकेशन में ही जस्ट थोड़ी ना 50 करने से ओनली मजा आएगा, हर जगह 50-50 करो, क्योंकि 50% पॉपुलेशन हमारे देश में महिलाओं की है, लड़कियों की है, तो उनको आधे का अधिकार मिलना चाहिए, आधे का दर्जा मिलना चाहिए, तो उसको भी साथ में लेकर चलना चाहिए, ऐसा आप लोग बोल सकते हो। आप लोगों की क्या राय है? ठीक है, मतलब जब इनके ऊपर बात आती है तो अपने ये पैर खींच लेते हैं पीछे, ठीक है। तो 1/3 रिजर्वेशन जो है वो असेंबली के अंदर में इन्होंने बोला है कि आते ही अपना पावर में हम लोग 2025 तक उसको इंप्लीमेंट कर देंगे, ये बात इनके द्वारा बोली गई है। अब देखने वाली बात यहाँ पर यह कि किस तरीके से यहाँ पर ये इसको लेकर चलते हैं, तो वो आगे समझ में आएगा, ठीक है। तो ये बेसिक है।
तो इसको आप लोग समझ सकते हैं। तो इसलिए मैं कहता हूं कि जिस भी आप लोग एग्जाम की तैयारी कर रहे हो वो एक अलग जगह है, पर लेकिन एक देश के सिटीजन हो यार आप लोग। और कौन सा आर्टिकल आप लोगों को वोटिंग का अधिकार देता है? आर्टिकल 326। तो उसका अधिकार करके आप लोग पांच साल में एक बार अधिकार मिलता है, तो उसको इंप्लीमेंट जरूर कर लेना, ठीक है। किसका बर्थडे आ गया भाई? हैं, हैप्पी बर्थडे, पार्टी सार्टी मिल रही है क्या? <laughs> एक बच्चा कह रहा है सर कल आपने बोला था कुछ अनाउंस करेंगे, अनाउंस नहीं किया। देखो यार मैंने आप लोगों को बोला था अनाउंस करने के लिए, पर अनाउंसमेंट में थोड़ा सा डिले हो गया। अभी फिलहाल एप्लीकेशन के ऊपर में तीन आप लोगों को स्टेट पीसीएस के कोर्स लॉन्च हो रखे हैं। उत्तर प्रदेश का लॉन्च हो रखा है, उड़ीसा का हो रखा है और बिहार का हो रखा है। अभी इसमें मध्य प्रदेश का भी ऐड कर दिया गया है, मध्य प्रदेश का भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। इसमें हरियाणा का भी ऐड किया जा रहा है और इसमें यहाँ पर एक और स्टेट का उत्तराखंड का ऐड किया जा रहा है। और बाकी और देखा जा रहा है कि कौन कौन से कर सकते हैं। हो सकता है हिमाचल प्रदेश का भी आप लोगों को देखने को मिले। तो यानी कि छह राज्यों के स्टेट पीसीएस की जो आप लोगों की जो एक तरीके से प्रिपरेशन है वो स्टार्ट होगी यहाँ पर। और फीस जो है वो ऐसी रखी गई है कि देश में कोई भी इतने अफोर्डेबल प्राइस में इस क्वालिटी का कंटेंट आप लोगों को नहीं प्रोवाइड कराएगा, ये मैं दिल ठोक कर बोल सकता हूं। जो फीस रखी गई है, जिस किसी का भी आप लोग नाम लेते हो ना सर सबसे अफोर्डेबल वो है, उनसे भी अफोर्डेबल है ये, ठीक है ना। <laughs> जाकर चेक कर लेना आप लोग। <laughs> और क्वालिटी में आप लोग देखकर दिल आप लोगों का गदगद हो जाएगा। प्रीलिम्स प्लस मेंस की तैयारी आप लोगों की की जाएगी। तो ये चीजें डिसाइड करनी थी मुझे थोड़ी सी, तो उसके चलते थोड़ा सा लेट लग रहा था, क्योंकि मैं चाह रहा था कि कल को कोई ये ना बोले कि सर फीस ज्यादा थी इसकी वजह से हम लोग पढ़ नहीं पाए। तो वो चीज बिल्कुल आप लोगों का बैरियर हटा दिया है बिल्कुल शानदार तरीके से। यूपीएससी को लेकर कई सारे बच्चे ये बोल रहे थे कि सर फीस थोड़ी सी ज्यादा है, तो उसके लिए भी इसीलिए कोर्स पब्लिश करने के बाद में रिमूव कर दिया मैंने। मैंने कहा ठीक है यार, अब की बार इसी टंडेरे को खत्म करते हैं। क्वालिटी के साथ में तो आप लोग जानते हैं कोई कॉम्प्रोमाइज होगा नहीं, इसी के साथ में उसको एक अफोर्डेबल क्वालिटी की रेंज में अब डालने जा रहा हूं, और ऐसी रेंज होगी कि आप लोगों का दिल खुश हो जाएगा देखकर। जैसे एनसीईआरटी का कोर्स नौ सौ निन्यानवे रुपए में है, नौ सौ निन्यानवे प्लस इसके अंदर में टेस्ट सीरीज भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। पूरे देश के अंदर में अगर इस क्वालिटी में, अगर इस टेस्ट के साथ में कोई और प्रोवाइड करा दे तो आप लोग बता देना, मैं फ्री प्रोवाइड करा दूंगा। ये कॉन्फिडेंस बोल रहा है। इसी तरीके से आप लोगों को यहाँ पर स्टेट पीसीएस के जो जो भी अफोर्डेबल, जो जो भी टीचर मेरे पास में आते चले जाएंगे तो सारे के सारे कोर्स देखने को मिलेंगे प्रीलिम्स और मेंस के। छह स्टेट पीसीएस के कोर्स लॉन्च होने जा रहे हैं एप्लीकेशन के ऊपर में, जिनको आप लोगों को एंजॉय करना है। सिस्टमेटिक में प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी कराई जाएगी और इनिशियली जो प्राइस है वो है जस्ट थ्री नाइन नाइन। प्रीलिम्स और मेंस का है, ये प्रीलिम्स का नहीं है, ओनली ये ध्यान रख लेना आप लोग, समझ लेना। और इसके अंदर में टेस्ट सीरीज इंक्लूडेड है, इसके अंदर में आंसर राइटिंग ग्रुप इंक्लूडेड है और मेंटोरशिप भी आप लोगों को पैरेलल में आप लोगों को देखने को मिलेगी। डाउट सेशन आप लोगों के क्लियर किए जाएंगे।
पर लेकिन फिर से बता रहा हूँ, जिस दिन स्टार्ट होंगी क्लास क्लास वो दिन है 22 अप्रैल। 15 बोल रहा था, थोड़ा सा पोस्टपोन करते हैं क्योंकि और सिस्टमेटिक वे में थोड़ा सा टाइम लगेगा मुझे हल्का सा सारी चीजों को ढंग से डिसाइड करने में। 22 अप्रैल से सारी क्लास स्टार्ट होंगी और तब तक का जिसने एडमिशन ले लिया ले लिया, फिर ये प्राइस थोड़ा बढ़ेगा क्योंकि टीचर की सैलरी भी मुझे देनी है, तो इसलिए फिर मत बोलना कि सर अफोर्डेबल नहीं है, तो ये इस प्राइस पे फिर आगे नहीं मिलेगा, तो इसलिए इसको ज्वाइन कर लेना जिस जिसने भी करना है, ठीक है। मैं आप लोगों को बता रहा हूँ सबकी सब तैयारी सिस्टमेटिक वे में करेंगे। हिमाचल प्रदेश जो है उसका मैं अभी बोल दिया है टीम को एनालिसिस करने के लिए पूरा, जो भी टीचर है उसी के हिसाब से फिर हम लोग चीजों को लेकर चलेंगे। और इसके अंदर में बाकायदा मेंस का सिलेबस भी आप लोगों का कवर कराया जाएगा बहुत ही अच्छे तरीके से। हाँ, मेरा बर्थडे गिफ्ट है ये, ठीक है ना, 24 अप्रैल तक आप लोगों के लिए रहने वाला है, ये समझ लो आप लोग, ठीक है। <laughs> कह रहे थे ना सर बर्थडे पे कुछ दे दो अब की बार, अब की बार बर्थडे पे देने जा रहा हूँ। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जिन्होंने ऑलरेडी कोर्स ले रखा है, क्लासेस ले रखी है, उनके लिए भी एक शानदार अनाउंसमेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा। कई सारे बच्चे बोल रहे हैं सर अभी जो है उसका जो एक तरीके से डेट एक्सपायर होने वाली है, तो आप लोगों का भी दिल खुश करने वाला हूं, बस रुक जाना, जिस दिन वीडियो बनाऊंगा उस दिन सुन लेना उसमें कि क्या क्या बोलने जा रहा हूं, ठीक है। उसमें आप लोगों का भी दिल खुश हो जाएगा, सारी टेंशन सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे, बस पढ़ लेना, बस बैठ के। इतना एहसान मेरे ऊपर कर देना, इतना एहसान कर देना कि जो पैसे लगाए हैं उसको यूटिलाइज कर लेना। मेरा बस यही पर्पज रहता है कि एक बार अगर कहीं पर आप लोगों ने आकर यहाँ पर ज्वाइन कर लिया तो फिर जिंदगी में कोई क्लास आप लोगों को ज्वाइन न करनी पड़े, बस अपना रिविजन करो और अपना एग्जाम निकालो। जब मैं भी कोई सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ, कोई टीचर कोई सब्जेक्ट पढ़ाता है, तो ये बात बोल रखी है मैंने कि सर सब्जेक्ट को ऐसे पढ़ाइए, मैम सब्जेक्ट को ऐसे पढ़ाइए कि उस बच्चे को उस सब्जेक्ट के लिए फिर कभी फिर पढ़ना ना पड़े किसी से। तो ये चीजें आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। ऑप्शनल की फी कम कर दो, ये ऑप्शनल के बारे में यार मैं टीचर से बात करूंगा क्योंकि वो इंडिपेंडेंट है, टीचर वो अकेले पढ़ाते हैं तो उन पे मेरा कंट्रोल नहीं है। जैसे तैसे मैंने उनको यहाँ पर एक नहीं चालीस चालीस हजार के होते हैं कोर्स, पर फिर भी मैं बात करूंगा एक बार। ये फाउंडेशन कोर्स अपने कंट्रोल में है तो उसको मैं कर सकता हूँ, दूसरे कोर्सेज को, पर ऑप्शनल मेरे कंट्रोल में नहीं रहता है, ठीक है, ठीक है ना। चलिए फिर यूपी पीसीएस, यूपी पीसीएस तो ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, क्लासेस 22 तारीख से स्टार्ट होंगी, 22 से, ठीक है। उसमें प्रीलिम्स और मेंस सब कुछ आप लोगों का कवर कराया जाएगा, तो इसलिए जाकर एप्लीकेशन पर आप लोग एक बार देख लेना, जाकर वेबसाइट पर भी आप लोग दे सकते हैं, सारी चीजें आप लोगों को मिल जाएगी। और एक बात और बता दूं यहाँ पर मैं, जो आप लोगों को डाउट रहता है, स्टेट पीसीएस के सारे कोर्स जो रहेंगे वो आप लोगों को स्टेट पीसीएस के अंदर में देखने को मिलेंगे। एनसीईआरटी का कोर्स और टेस्ट सीरीज एनसीईआरटी में रहेंगे। इसी के साथ में आप लोगों को डिफेंस वाले डिफेंस में मिलेंगे, बैंकिंग वाले बैंकिंग में मिलेंगे, जो भी जो एग्जाम है उसका कोर्स जो है वो उसी की टाइल्स में देखने को मिलेगा। कोई भी डाउट रहता है तो यहाँ पर आप लोग जाकर बात भी कर सकते हो, आप लोगों को डाउट है तो उसको भी दूर किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक सारी बातें आप लोगों के माइंड में क्लियर होगी। अब पूछना मत, एनसीईआरटी की टेस्ट सीरीज भी आप लोगों को यहाँ पर जाकर मिल जाएगी और कोर्स लेने के बाद में my course में जाकर आप लोगों को एंट्री करनी है, ठीक है।
तो ये थी कुछ बातें। बाकी यूपीएससी का प्राइस क्या रहने वाला है तो मैं आप लोग को बताऊंगा, बस थोड़ा सा वेट कर लेना। हो सकता है आज ही आप लोग के सामने वो वीडियो आ जाए जिसमें आप लोग का दिल जो है वो गदगद होने वाला है। इस प्राइस पर मैं चीजें लॉन्च करने वाला हूँ, ठीक है। आइए आगे चलते हैं। ये छोटे से दो आर्टिकल बच गए। इंडिया ने एब्सटेन कर लिया है। एब्सटेन का मतलब क्या है? एब्सटेन का मतलब है कि आप लोग जैसे वोट डालने जाओगे इलेक्शन के अंदर में, एक तो यह है कि आप लोग एक पॉलिटिकल पार्टी को वोट दो, एक है कि उसकी अपोजिशन को वोट दो, एक है कि नोटा दबा दो, तो इसका मतलब आप लोगों ने पार्टिसिपेट किया है। पर लेकिन आप लोग बोल दो कि हम लोग वोट डालने ही नहीं जाएंगे, हम तो बैठ के मूवी देखेंगे, तो इसका मतलब है कि आप लोगों ने एब्सटेन कर दिया, आप लोग वोट डालने गए ही नहीं। तो ये चीज आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, तो बिल्कुल डाउट नहीं होना चाहिए। एक बात और बता दूं, जिस दिन से भी आप लोगों की क्लास होंगी उस दिन से लेकर, यानी कि 22 से लेकर आप लोगों की क्लास स्टार्ट होंगी, टोटल मिलाकर 7 दिन तक आप लोगों के सामने जो है अपनी फीस रिफंड लेने का भी ऑप्शन रहेगा, क्योंकि हम नहीं चाहते कि कोई भी बच्चे को अगर चीजें कोई समझ में नहीं आ रही है, कोई दिक्कत है, तो अपनी फीस रिफंड ले जा सकते हैं बिना किसी डाउट के। तो इसलिए डेमो क्लास जो है 22 से अपलोड होंगी और उसके बाद में आप लोगों के पास में 22 के बाद में आप लोगों के पास में 7 दिन तक का टाइम रहेगा, ताकि आप लोग फीस भी अपनी रिफंड ले सकते हैं, क्योंकि कोई मतलब नहीं है, मुझे पता है पढ़ाई और प्यार जो है वो जबरदस्ती नहीं होती है, ठीक है। तो दिल से कोई करेगा तो ही करेगा, ठीक है। अभी यहाँ पर यूएनएचआरसी जो है उसकी वोट हो रही थी और किसके लिए, यहाँ पर इसराइल को बोला गया था कि सीज फायर कर दे, यानी कि रोक दे गाजा के ऊपर में जो अटैक कर रहा है। तो इसको लेकर यहाँ पर बातें की गई, पर इंडिया ने एब्सटेन कर लिया। तो कई सारे लोग जो हैं वो इंडिया को क्रिटिसाइज भी कर रहे हैं कि ऐसे एब्सटेन नहीं करना चाहिए था, ये मानवता के खिलाफ काम कर रहे हैं, तो इसके ऊपर हम लोगों को काम करना चाहिए था। सारे 22 से होंगे सारे, चाहे यूपीएससी का हो चाहे स्टेट पीसीएस का हो, तो क्वेश्चन परेशान मत हो, 22 को होंगे सारे, ठीक है। तो इसको लेकर बातें क्या क्या की जा रही है, मैं थोड़ी सी बातें आप लोगों को बता देता हूं यहाँ पर। अभी इंपॉर्टेंट बातें हैं, ध्यान से सुनिएगा। अभी फिलहाल जब ये मीटिंग हुई और यहाँ पर बोला गया कि ऐसा कुछ करना है, पर लेकिन नहीं हुआ, तो इंपॉर्टेंट बात क्या है, इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह कि यूएसए को आप लोगों को देखने को मिलेगा, वो एक ऐसी कंट्री है जो कि आज की डेट में इसराइल को सपोर्ट कर रहा है, जबकि हजारों लोगों की जान जा रही है। USA, Germany, four other country जो है, हालांकि उन्होंने रिजोल्यूशन के अपोज में यहाँ पर वोट डाला है, समझ रहे हो आप लोग यहाँ पर, यानी कि वो इसराइल को सपोर्ट कर रहे हैं, आप लोग समझ रहे हो। इंडिया और फ्रांस ने जो है वो एब्सटेन कर लिया क्योंकि हम लोग नहीं चाहते इंडिया, फ्रांस, जापान और 13 कंट्री और थे, इंक्लूडिंग बांग्लादेश, चाइना, मालदीव जो है उन्होंने फेवर में वोट किया रिजोल्यूशन के, यानी कि वो चाह रहे हैं कि यहाँ पर ये जो एक तरीके से लड़ाई चल रही है वो लड़ाई यहाँ पर रुक जाए। तो हर एक देश का अपना अपना स्टैंड आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। करंट सिचुएशन क्या आज की डेट में, पैलेस्टीन में आज की डेट में इंसानियत नाम की कोई चीज नहीं बच गई है, वहां पर इस तरीके से बम्बार्डमेंट की जा रही है, लग ही नहीं रहा है कि वहां पर कोई लोग रह रहे हैं। पैलेस्टीन वर्सेस हमास, हमास ने बदतमीजी की थी, आप लोगों को पता है क्या हुआ था, हमास के द्वारा यहाँ पर अटैक किया गया पैलेस्टीन उसके ऊपर में, मतलब पैलेस्टीन के अंदर जो हमास है उसने अटैक किया था इसराइल के ऊपर में। अभी ये लड़ाई क्यों चल रही है, क्योंकि इसराइल ने वो बदला लिया है, अभी वो बदला ले रहा है इसराइल यहाँ पर, और उस बदले के चलते उन्होंने उनके लगभग 500-600 कितने लोगों की जान ली थी, ये यहाँ पर 40,000 लोगों को निपटा चुके हैं लगभग, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। तो मतलब उस अटैक का बदला लिया जा रहा है और इसमें यूएसए जो है वो साफ साफ सपोर्ट कर रहे हैं यहाँ पर इसराइल को। तो पीस के लिए बोला गया, रमादान चल रहा है उसके चलते बोला गया कि यार चलो रोक दो अब तो कम से कम लोग जो है <clears throat> अपनी जिंदगी को एक तरीके से नॉर्मल तरीके से लेकर चलना चाहते हैं, पर लेकिन नहीं। तो इसलिए यहाँ पर आर्टिकल धड़ाधड़ छप रहे हैं कि आज की डेट में there will be no independent sovereign Palestine. आप लोग ये समझ लो, इसराइल ने ये बोला है कि मैं इसको खत्म करके छोड़ूंगा, ठीक है। और यूएसए जो है वो सपोर्ट किए हुए हैं यहाँ पर कहीं ना कहीं, एक तरीके से ऐसे बोल सकते हो आप लोग यहाँ पर। और अभी रिसेंटली यहाँ पर कंडीशन और ज्यादा खराब तब होती आ रही है, इसराइल ने जब यहाँ पर उस एरिया पर जाकर अटैक करना स्टार्ट कर दिया जहां पर बहुत सारे रिफ्यूजी थे यहाँ पर इजिप्ट के बॉर्डर के पास में, उनके ऊपर भी अटैक करना स्टार्ट कर दिया। तो ये चीजें आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही बेसिक सी चीजें हैं यहाँ पर, इनको आप लोग हल्का सा याद रखिएगा। ये आर्टिकल आप लोग के आते रहते हैं तो इनको लेकर डाउट में नहीं रहना है, ठीक है। क्वेश्चन है आप लोग के सामने यहाँ पर, रिसेंटली एनएफईडी और एनसीसी ने इंटरवीन किया मार्केट के अंदर में कि कौन सा प्रोडक्ट जो था उसको यहाँ पर कंट्रोल किया जाए मार्केट को कंट्रोल करने के लिए। तो ये एक क्वेश्चन था। मिलिट्री एक्सरसाइज में वेनेजुएला, कोलंबिया, ब्राजील, इक्वाडोर कौन सा देश था आप लोगों को यहाँ पर ये बताना है। सी सेट का क्वेश्चन है, इसको अटेम्प्ट करिए। तब तक यहाँ पर नंगल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में बात करते हैं। ये कहां पर लोकेटेड है? यहाँ पर पंजाब के अंदर में है। भाखरा नंगल जो डैम प्रोजेक्ट आप लोगों को देखने को मिलता है वो यहाँ पर है। यहाँ पर इंडेंजर्ड इंडियन पेंगोलिन और वल्चर आप लोगों को देखने को मिलते हैं, ये आप लोग समझ सकते हैं। और five principle of peaceful coexistence 1954 India और चाइनीज प्रेसिडेंट जो है उनकी मीटिंग यहाँ पर देखने को मिली थी। तो इसलिए हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस भी आप लोगों को यहाँ पर इसकी समझ में आनी चाहिए, जिससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। क्या हो गया, क्या मैसेज आ रहा है ये? प्रिया सर आपको दिखाई नहीं देता कि नितिन नाम का लड़का रोज लड़कियों को गलत गलत बोलता है, हमेशा उसे हमेशा के लिए ब्लॉक कर दीजिए। <laughs> आप लोग ना ऑफिसर हो, ठीक है ना। ऑफिसर की क्वालिटी पता है क्या होती है? समाज में बहुत सारी घटिया चीज आप लोगों को दिखाई देंगी, उस घटिया चीज को अगर रियलिटी में आप लोग हमेशा दिल से लगाओगे वो आप लोगों को रोकने का काम करेगी। अगर आप लोगों का फोकस, पहली तो बात यह कि आप लोग मैसेज पढ़ ही क्यों रहे हो, उसको इग्नोर करो, वो अपना टाइम वेस्ट कर कर चला जाएगा। अगर रियलिटी में कोई इतनी बदतमीजी कर रहा है तो उसको आप लोग मेरे ऊपर छोड़ दो, ठीक है। एक मैसेज का स्क्रीनशॉट लेकर आप लोग मुझे सेंड कर दो, वो कभी भी कहीं पर भी कोई भी कमेंट नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये चीजें जो है आप लोगों को थोड़ा सा अपने ऊपर भी समझना पड़ेगा कि आप लोग अपने हिसाब से चीजों को लेकर कैसे चल रहे हो। अगर सड़कों पे कुत्ता भौंक रहा है कि आप लोगों को इंटरव्यू देना जाना है और आप कुत्ते के पीछे चप्पल लेकर भाग रहे हो, वहां पर अपना इंटरव्यू छोड़ रहे हो, तो इसमें कोई मतलब बनता नहीं है, ठीक है। तो ये चीजें समझ सकते हो। तो एक नितिन के चक्कर में आप जो 1200-1300 लोग जो वीडियो लाइव देख रहे हैं उसको छोड़कर मैं नितिन के पीछे डंडा लेकर पड़ जाऊंगा। और जो ये नितिन है ये सारे इतने मतलब आप लोग सोच के देखो, आप मतलब करना क्या चाहते हो अपनी जिंदगी में यार। आप लोग इस चीज को एक बार फील करने की कोशिश तो किया करो कि आप लोग करने क्या आए और कर क्या रहे हो। सुबह सुबह बैठकर इतने फ्री हो कि आप लोग यहाँ पर इस तरीके की वेलापंथी कर लेते हो, हैं? <laughs> मतलब हंसी आती है मुझे। एक ऑफिसर लाइक क्वालिटी में रहो। अगर कोई ऐसा कर रहा है कर लेने दो थोड़ी देर उसको, ठीक है। तो थोड़ी देर में अपने आप उसका जोश जो है वो ढीला हो जाएगा। अगर इस तरीके से लोगों के ऊपर में अपना टाइम वेस्ट करते हुए चलोगे ना तो कुत्ते भौंकते रहते हैं और गाड़ी चलती रहती है। ये चीज मानो और अपने काम पर फोकस करने लग जाओ, ठीक है।
और ये चीजें मैंने आप लोगों से ही सीखी है, मुझे गुस्सा आया करता था इन चीजों को लेकर। आप लोग कहते हैं ना सर इनको इग्नोर करो और पढ़ाई पे फोकस करते हैं, तो वही पढ़ाई पे फोकस करना है, इनको इग्नोर करते हुए ये चीजें आप लोगों को भी ध्यान रखनी है अपनी, क्योंकि इनका काम यही है, ये अपना काम करते रहेंगे। तुम्हारा काम क्या होना चाहिए, तुम्हारा काम होना चाहिए कि अपनी पढ़ाई के ऊपर में फोकस करना, ठीक है। क्योंकि नितिन कुमार भी कई सारे हैं, पता चला कौन से नितिन को मैं ब्लॉक कर दूं, तो जो भी नितिन है उसका स्क्रीनशॉट लेकर आप लोग सेंड कर देना, आप लोगों के पास में ऑलरेडी नंबर है, उस नितिन को मैं बैक एंड पे जाकर अच्छे से समझाऊंगा। ये नंबर है eight zero seven double six five nine one six five. Answer writing group में या फिर कहीं भी किसी भी तरीके की बदतमीजी काटता है, बस उसका स्क्रीनशॉट लेकर यहाँ पर सेंड कर देना और ये बता देना ये बदतमीजी कहाँ पर काटी है, ठीक है। तो फिर उसको हम लोग अपने आप देख लेंगे, उसको बाकायदा अच्छे से मसाज की जाएगी उसको बैठाकर, वो जिंदगी में कभी फिर बदतमीजी नहीं काटेगा, ठीक है। मेरे को ब्लॉक कर दिया क्या? <laughs> पढ़ लो बैठ के अभी, ठीक है। <laughs> चलिए, तो यहाँ पर आज का डिस्कशन ये था, सारी इंपॉर्टेंट चीजें मैंने आप लोगों को बता दी। ये आप लोगों के सामने यहाँ पर क्या है, ये आप लोगों के सामने वोकैबुलरी है, तो इनको आप लोग अटेम्प्ट करिएगा, अच्छे से चीजों को देखिएगा। और इसी के साथ में आज के डिस्कशन में कई सारी चीजें देखी हम लोगों ने, इंपॉर्टेंट डे भी देखा, इंपॉर्टेंट लोकेशन के बारे में बात की, याद रखना यहाँ पर ये है पोपोकेप्टेल, ये ज्वालामुखी आप लोग कहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पर ये कहाँ पर था, कहाँ पर था, गायब हो गया यार, मैक्सिको के अंदर में था, यहाँ पर ये मैक्सिको सिटी है, ठीक है। तो ये मैप बेस्ड लोकेशन आप लोगों की होगी, तो इसको याद रखना, एग्जैक्ट आप लोगों से पूछा जा सकता है, तो कोई भी डाउट इसको लेकर आप लोगों के मन में नहीं होना चाहिए। ये एक ऐसा इंसान है जो दुनिया भर में घूमता फिर रहा है और काफी जगह ये घूम चुके हैं यहाँ पर। तो ब्रिटिश एक एक्सप्लोरर है यहाँ पर ये, इसका नाम आप लोग याद रख सकते हैं, कई बार आप लोगों से क्वेश्चन में पूछ ले जाते हैं, तो हल्का सा अगर इसके बारे में आप लोग आइडिया रखेंगे। नाम है इसका क्रिस ब्राउन, 61 ईयर एज है, पर लेकिन बुढ़ापे में जिंदगी एंजॉय कर रहा है, कह रहा है जी खोल के जिंदगी जी लो। तो नीमो पॉइंट पर भी ये घूमने गया था, तो ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। बाकी यहाँ पर सारी चीजें मैंने आप लोगों को बता दी, डीप फेक के बारे में आप लोगों को बता दी चीजें, इसी के साथ में एक एक पॉइंट हम लोगों ने डिस्कस किया आज जो है। इसके माइक्रो प्लास्टिक के बारे में मैंने सारी चीजें आप लोगों को समझा दी, क्वेश्चन भी हम लोगों ने प्रैक्टिस किया, आंसर राइटिंग भी आप लोग देख लेना। यहाँ पर मिसाइल के बारे में बात कर ली, एपीजे अब्दुल कलाम सर के बारे में हम लोगों ने बात कर ली अच्छे से, नेशनल मेडिकल कमीशन और फंडामेंटल राइट के बारे में मैंने सारी बातें आप लोगों को बता दी, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। एआई टूल के बारे में मैंने आप लोगों से डिस्कस कर लिया, इसी के साथ में हम लोगों ने मदरसा के बारे में जो भी आर्टिकल था हम लोगों ने डिस्कस किया, इसी के साथ में हम लोगों ने मैनिफेस्टो के बारे में बात की, एब्सटेन और तीन एडिटोरियल भी देखे यहाँ पर। क्वेश्चन फर्स्ट का आंसर सी है, क्वेश्चन सेकंड का आंसर आप लोगों को यहाँ पर बी देखने को मिलेगा, सी सेट के क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को सी देखने को मिलेगा। और ये है आज की वोकैबुलरी और ये था आप लोगों का क्वेश्चन, ठीक है। बाकी अच्छे से ध्यान रखिए, लाइफ को एंजॉय करते रहिए, जिंदगी में कोई भी दिक्कत हो तो उसको दूर कर कर आगे बढ़ते रहिए। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के।